हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का to this amazing platform of JEE Wallah और this amazing batch, YouTube batch that is Bhishma for JEE advance. तो आप सभी लोगों के लिए एक नई सीरीज लाई गई है ताकि आपकी jee advanced में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की बिल्कुल भी कमी महसूस ना हो, ठीक है। तो कुछ लेक्चर्स इस सीरीज में हो चुके हैं। आज हमारा जो, अ, पॉइंट ऑफ डिस्कशन है या चैप्टर है that is relations and functions. I hope you are enjoying the series very much, ठीक है। और jee advanced को लेकर थोड़ा बहुत तो हर कोई डाउट में रहता ही है कि सर होगा या नहीं होगा, but yes one thing I can assure you is कि अगर आप इस एक महीने या डेढ़ महीने में आराम से जो जो सवाल आपके सामने आ रहे हैं, चाहे वो इस बैच के थ्रू या फिर आपने रेगुलरली जिस बैच को फॉलो किया उसमें भी क्वेश्चंस करवाए गए थे, अगर आप उन सवालों को बार-बार करते जाएँगे और आगे बढ़ते जाएँगे तो बिलीव मी jee advanced भी आप आराम से क्वालिफाई कर जाएँगे, एक डिसेंट रैंक आपकी स्कोर हो जाएगी, ठीक है। और मैं एक चीज जरूर बोलना चाहूंगा, that is mains में क्या है, थोड़ी स्पीड मैटर करती है, थोड़ी नहीं वहां तो बहुत ज्यादा मैटर करती है कि आपको फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करने हैं कि अगर आसान आए तो उनको फटाफट निपटाओ। jee advanced में मेक श्योर कि स्पीड इतनी ज्यादा रोल प्ले नहीं करती। हाँ, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल तुम कछुए ही बन जाओ, बट यस आपको क्या करना है, यहाँ पर एक्यूरेसी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि कोई भी सवाल आपके सामने आया, आपने पहले तो सवाल को आराम से पढ़ा, लैंग्वेज थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड होती है, पहले लैंग्वेज समझा कि वो हमसे करवाना क्या चाह रहा है, फिर उसकी कैलकुलेशन पूरी कंप्लीट की आराम आराम से, कहीं भी हड़बड़ाहट नहीं करनी है। और अगर आप ऐसा कर लेते हैं, मतलब जो सवाल आपने पिक किया उसको अगर आप सही से सॉल्व करके आंसर तक पहुंचा देते हो तो आप आराम से jee advanced qualify कर जाएँगे और आपकी एक डिसेंट सी अच्छी खासी रैंक भी आ जाएगी, ठीक है। तो बस हड़बड़ाहट नहीं करनी है, आराम से। और सिंस ये लेक्चर रिकॉर्डेड है तो मैं आपको जरूर बोलूंगा कि हर एक सवाल के आपकी स्क्रीन पर आते ही वीडियो कीजिए पॉज और <laughs> भाई साहब कॉपी में बना दो मौज, समझ में आया। वीडियो पॉज करते ही सवाल पढ़ो, उसका अपना एक थॉट प्रोसेस देखिए कि हाँ सर मैं इसके बारे में क्या सोचता हूं, मैं इसके बारे में क्या क्या जानता हूं, क्या क्या कर सकता हूं। कहीं पर अटको तो मैं सॉल्यूशन तो बता ही रहा हूं, उस फिर सॉल्यूशन से समझ लो भाई अच्छा यहां पर ये वाली चीज लगनी थी, मैंने ये वाली गलती करी, ठीक है जी। चलिए तो सर आज के लेक्चर में हम क्या क्या देखने वाले हैं, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट वाले सवाल, ठीक है, मतलब important concept through help of questions, theory, अ, पढ़ाने के तो ऑब्वियसली हमने सर मंजिल में पूरी थ्योरी कवर करी दी है। मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से there is no difference between JEE mains and JEE advance theory, theory के पॉइंट ऑफ व्यू से को, कोई डिफरेंस नहीं है, बस सवालों का सर थोड़ा लेवल बढ़ता है और थोड़ा नहीं काफी बढ़ जाता है, तो हमें सवाल प्रैक्टिस करने हैं। तो यही मैंने लिखा कि इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चंस, सवालों के थ्रू जो कॉन्सेप्ट लग रहे होंगे वो सीखेंगे, और jee advanced के हम लोग PYQs देख लेंगे, ठीक है। बट हाँ, इस पे फोकस ज्यादा रहेगा, इस पे थोड़ा कम फोकस रहेगा, because ये आपके पास अवेलेबल है already, you can solve them, ठीक है। फिर भी जो अच्छे सवाल है jee advanced pyqs वो भी देख लेंगे। चलिए जी, ये रहा आपके सामने एकदम ठीक है। Matrix sorry match the column, आपको यहाँ पर मैच करना है कि कौन सा आंसर किसका है, और शुरू हो जाइए पहला ही, ठीक है। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के क्वेश्चंस हम करने वाले हैं, single correct, integer type, matrix match, match the column, multiple correct, सब टाइप हम कवर करेंगे, ठीक है। चलिए, I hope आपने वीडियो पॉज करके इसके बारे में सोच लिया होगा। दिखने में डरावना एज यूजुअल जैसे जेई वाले चाहते हैं। तो अगर मैं पहले वाले सवाल की बात करूं, देखो जरा सर, यहां पर हमें फंक्शन दे रखा है ये वाला एफ एक्स बराबर दिस, ठीक है। अब आप इसके बारे में क्या सोच रहे हो भाई? हमसे पूछा f of one plus f of two plus f of three कहां तक, एफ ऑफ नाइनटी नाइन तक, ठीक है। ऐसा कुछ उसने पूछा है, तो हम क्या करें सर? तो ध्यान रखना, एक मतलब आपको मैं हिंट वाली बात बता रहा हूं या फिर आप सोचने वाली बात बोल सकते हो कि जब आपके पास में कोई फंक्शन दे रखा हो, ठीक है, जब कोई फंक्शन दे रखा हो तो एक बहुत प्रोमिनेंट आइडिया चलता है। बेसिकली नए सवाल से आप टकराते हो तो आप क्या सोचोगे, आपने पुराने जैसे जैसे जितने सवाल कर रखे हैं उनके सारे तरीके आपके दिमाग में घूमने चाहिए, है ना, कि सर हमने एक ऐसा सवाल कर रखा है जिसमें इसकी और इसकी वैल्यू जुड़कर कोई कांस्टेंट बन जाती है, और ये jee advanced में भी आया है कॉन्सेप्ट। फिर इसकी सेकंड लास्ट और सेकंड की टर्म जुड़कर कुछ कांस्टेंट बन जाती है, थर्ड लास्ट और थर्ड की वैल्यू जुड़कर कुछ कांस्टेंट बन जाती है, ठीक है। तो ये वाला थॉट प्रोसेस मैंने इसमें लगाया, बाकी मुझे यहां पर कुछ ना ये डिनोमिनेटर फैक्टराइज होता हुआ दिख रहा मुझे, ठीक है। और मतलब वही होता है, एक हम वो सोच रहे हैं सीक्वेंस एंड सीरीज वाला थॉट प्रोसेस लगा रहे हैं कि डिनोमिनेटर के फैक्टर्स का डिफरेंस ऊपर बनाए, वैसा कुछ नहीं है, मैंने सोच के देख लिया, आप भी सोचिए, इसलिए तो बोला था वीडियो पॉज करके पहले अपना थॉट प्रोसेस दे लो। तो हमने सोचा कि पहले और आखिरी, मैंने देखा अंदर वाले का सम कितना आ रहा है सर, अंदर वाले का sum one plus ninety nine that is hundred आ रहा है, ठीक है। तो मैंने इसमें ये वाली चीज सोचनी स्टार्ट की, ध्यान सुनना, कौन सी वाली चीज, मैंने बोला consider this f x plus f of hundred minus x, ठीक है। F of hundred minus x क्यों? ताकि सर अंदर वाले दोनों का सम, अंदर वाले दोनों का सम कितना आ जाए सर, हंड्रेड आ जाए। तो एफ एक्स तो आपको दिख ही रहा है, this is sir x square upon, यहां क्या लिखा हुआ है, x square minus hundred x plus five thousand. और f of hundred minus x क्या हो जाएगा, इसका मतलब जहां जहां पे आपको एक्स दिख रहा है वहां पर आप हंड्रेड माइनस एक्स रख दीजिए। तो ये लो जी, एक्स की जगह हंड्रेड माइनस एक्स लिख दिया, यहां पर भी हंड्रेड माइनस एक्स, यहां पर भी हंड्रेड माइनस एक्स। देखते रहना भैया, कैलकुलेशन पार्ट में साथ देना है, ठीक है। Hundred into hundred minus x और पांच हजार पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं। चलिए, ये वाली टर्म तो एज इट इज सिंपल सी है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। मैंने कहा ठीक है भाई, सिर्फ डिनोमिनेटर की तरफ ध्यान देंगे सभी लोग। सर ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दस हजार प्लस एक्स स्क्वायर माइनस कितना दो सौ एक्स, और ये आ जाएगा सर माइनस दस हजार प्लस हंड्रेड एक्स प्लस पांच हजार, है ना, डिनोमिनेटर यही लिखा हुआ है। ये दस हजार दस हजार गया, ये और ये दोनों ऐड होंगे तो this is x square माइनस हंड्रेड एक्स। ओ भाई ये बढ़िया है, मतलब सिंप्लीफाई करने के बाद में दोनों का डिनोमिनेटर सेम बन गया। तो मैं ये बोल सकता हूं अल्टीमेटली सर अब हमारे पास में क्या लिखा हुआ है, इस डिनोमिनेटर को हटा दूं, मैंने इस पूरे को सॉल्व करके दिखाया दोस्तों, यही बन रहा है। आ जाइए सर, ये लिखा हुआ है x square minus hundred x plus पांच हजार, बहुत बढ़िया, ठीक है, ये वाला डिनोमिनेटर दोनों का सेम है। अब बताओ क्या हो जाएगा यहां, और देख लो सर ये आ जाएगा दस हजार प्लस एक्स स्क्वायर माइनस दो सौ एक्स, यही होता है इसका। अब दोनों का डिनोमिनेटर अगर सेम है तो न्यूमरेटर को सीधा सीधा आप क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। X square plus x square that is two x square minus दो सौ एक्स प्लस दस हजार, ठीक है, वो एक हजार लिख दिया मैंने, ये दस हजार आएगा, ठीक है। तो एक दो तीन चार, और यहां पर से दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो ये वाला आप लिख दीजिए। मेरे ख्याल से कहानी आपको दिख रही है, है ना। ऊपर वाले में से अगर मैं टू कॉमन ले लूं तो टू कॉमन लेने के बाद में सर ऊपर बच रहा है x square minus hundred x plus पांच हजार, और नीचे भी यही बच रहा है x square minus hundred x plus पांच हजार, है ना। ये और ये गया तो फाइनल आंसर हमारा आ गया सर कांस्टेंट। फाइनल आंसर क्या आ गया जी हमारा, एकदम कांस्टेंट आ गया। तो क्या मैं जल्दी से ये वाली बात बोल सकता हूं कि अगर फंक्शन ये है तो f of x plus f of hundred minus x, ये वैल्यू आ रही है सर कितनी, सॉल्व करने पर टू। बहुत बढ़िया। अगर मान लो कहीं पर आपको पता चलता है कि f of x plus f of hundred minus x और ये दो के बराबर है, तो एक काम कीजिए आप इसमें x की वैल्यू वन पुट कर दो, तो ये आ जाएगा f of one plus f of ninety nine बराबर टू, है ना। x की जगह वन रखोगे तो यहां पर वन, यहां पे निन्यानवे। वैसे ही आप x की जगह टू रख दीजिए sir, f of two plus f of ninety eight, ये भी टू चलता जाएगा। लास्ट आप लिखोगे सर f ऑफ फोर्टी नाइन, यहां पे आ जाएगा सर फिफ्टी वन, ये भी टू। और जैसे ही आप x की वैल्यू फिफ्टी रखोगे तो ये भी आ जाएगा f of fifty plus f of fifty, ठीक है जी, और ये वैल्यू आ गई टू। इसका मतलब सर आप यहां से बोल सकते हो two times f of fifty बराबर टू, तो एफ ऑफ फिफ्टी बराबर वन, ठीक है जी। अब मुझे आंसर बताइए कितना आ गया। तो सर आप ये ध्यान से देखिएगा प्लीज, पहले और आखिरी का पेयर आपने बना दिया, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको यहां दिख रहा होगा, अगर मैं इन सबको ऐड कर दूं तो ये one two three till forty nine तक, सॉरी यहां तक ऐड कीजिए इसको, आप एक काम करो यहां तक ऐड करो तो फोर्टी नाइन तक तो one two three four forty nine तक, फोर्टी नाइन के बाद में फिफ्टी को छोड़ दो, फिफ्टी वन फिफ्टी टू ऐसे करते करते नाइनटी नाइन तक पहुंच गए। तो सर ये टोटल फोर्टी नाइन टर्म्स है, forty nine into two plus एक ये वाला रह जाएगा दैट इज प्लस वन, तो ये कितना आ गया भैया अट्ठानवे और एक निन्यानवे, ninety nine is the correct answer, ठीक है। Forty nine into two is ninety eight plus one ninety nine, कोई है क्या? हाँ सर, इसका आंसर हो गया हमारा आर, ठीक है भाई। अगला सवाल पढ़ते हैं।
वो बोल रहा है फाइंड द वैल्यू या फिर वैल्यूज या sum of all the value, एक वैल्यू आए तो वो अकेली या उससे ज्यादा आएगी तो उसका सम बताना है आपको, of a such that for any value of a the equation this has infinitely many solution. मतलब सर दो साइड में आपको दे रखा है और आपको एक ही वो सारी एक वैल्यू आए तो वो अकेली बतानी है, अगर एक से ज्यादा वैल्यूज आए तो उन सभी वैल्यूज का सम बताना है जिसपे इस इक्वेशन का, इस इक्वेशन का उस मतलब वो जो आप एक ही वैल्यू डिसाइड करोगे वो उसको यहां रखने पर इसके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन हो जाए। तो कुछ नहीं, सिंपल सा सवाल है, ग्राफ हम अप्रोच करते हैं, ठीक है, हाँ है ना। ग्राफिकली हम क्या करेंगे, इसको ग्राफिकली देखने वाले हैं भैया। चलिए ठीक है, ये पार्ट तो डन हो गया, इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, आ जाइए। नेक्स्ट जो हमारे पास में कौन सा पार्ट है sir, that is B part. ध्यान सुनना, तो बी पार्ट में क्या करना है, अब हमें ग्राफ बनाना है। लेफ्ट साइड में सर कितने मॉड है, मॉड ऑफ एक्स माइनस फाइव, फिर एक दो तीन चार, फिर मॉड, ठीक है। तो y बराबर mod of x minus five minus एक, फिर मॉड, फिर माइनस एक, फिर मॉड, फिर माइनस एक, फिर मॉड, फिर माइनस एक, फिर मॉड, एक दो तीन चार हो गया। और यहां पर हमारे पास में एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार, और ये लो भाई, इसका ग्राफ बनाना है। मेरे ख्याल से आप सभी लोग इतनी कहानी जानते हैं कि सर यहां से स्टार्ट करना पड़ेगा कि mod of x minus five का जो ग्राफ होता है वो ऐसा आता है, पांच पर वैल्यू जीरो आएगी और जीरो पर वैल्यू आप बोल सकते हो पांच आएगी, ठीक है। अब इसमें से माइनस वन करने पर क्या होता है, यहीं पर सोच के बताओ। ये पूरा का पूरा ग्राफ सर, यही पूरा का पूरा जो ग्राफ आपने बनाया है, ये पूरा का पूरा ग्राफ एक यूनिट से नीचे आ जाएगा, ठीक है, हाँ है ना। तो सर ये वाला ग्राफ हो गया इसका, समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? इस पे फिर मॉड लगाओगे, अगर आप इस पूरे पे फिर से मॉड लगाते हो तो y बराबर mod of x minus five minus one का मॉड, तो ये जो नीचे वाला ग्राफ आपने बनाया है, देखो ये वाली वैल्यू हो जाएगी फोर, चेक करो ये कहां कहां जीरो हो रहा है, ये सिक्स। तो अब क्या होगा, अब सर ये ऐसे एक लूप बन जाएगा, ये आ गया छह, यहां पर आ जाएगा जी पांच, यहां पर आ जाएगा चार। अब ये इसका ग्राफ बना। अब वो बोल रहा है कि फिर से इस पूरे में से एक घटाया, ये देखो एक और एक घटाया, तो मतलब अब वो इसको एक यूनिट नीचे लेके जाएगा, एक यूनिट नीचे ले जाने के बाद में फिर मॉड लेगा, समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? एक यूनिट नीचे ले जाने के बाद में, जैसे मैं एक यूनिट इसको नीचे ले गया, ठीक है, अब इसके बाद में वो फिर मॉड लेगा, तो इसका मैं एक बार रंग थोड़ा सा बदल देता हूं, ये लो। तो अब अगर मैं इसका मॉड लूं तो ध्यान से समझने वाली बात यह है, तो इसका जो मॉड है ना वो ऐसा कुछ आ जाएगा, ये एक्स एक्स वाई एक्सिस थोड़ी सी गड़बड़ बना दी है, यहां ले लो इसको, ठीक है। तो इसका जो मॉड है ना वो कुछ ऐसा आएगा, ध्यान से देखिएगा, ये फिर यहाँ एक हीप बनी, फिर यहाँ पर एक हीप बनी और ये ऐसे चला गया, ठीक है। ये वाला ऑब्वियसली एक यूनिट इधर और आ जाओ, सात आ गया, और इधर आ जाइए सर ये तीन आ गया, ठीक है। अब देखना जरा, ये जो येलो वाला था, ये येलो वाला, इसमें आपने सिर्फ इस पूरे पे मॉड लिया था, mod of x minus five minus one का मॉड था। अब इसको आपने खिसकाया, mod of x minus five minus one के ग्राफ को एक बार और घटा के फिर मॉड लगाया, तो ये ग्रीन वाले दो हीप आ गए, समझ में आया। तो एक बार पर एक, दो बार पर दो, टोटल चार बार लगे हुए, तो कहानी बनेगी चार की। ध्यान सुनना, अब इसका ग्राफ मैं डायरेक्टली बना दे रहा हूं, ठीक है, हाँ है ना। तो पांच चार तीन दो एक, पांच चार तीन दो एक, और इधर आ जाएगा छह सात आठ और नौ। ध्यान से देखो, हाँ जी, ग्राफ बनेगा ऐसा कुछ, आराम से, एक दो तीन चार, हाँ एक दो तीन चार, चार बार घट रहा है, तो ये ऐसे चार आपके पास में ट्रायंगल्स दिखाई देंगे आपको छोटे छोटे। आपको अगर नहीं विश्वास होता तो देखो भैया, mod of x minus five का ग्राफ ये था, माइनस वन, उस पर मॉड ये येलो वाला, येलो वाले में से भी एक माइनस वन फिर मॉड, तो ये ग्रीन वाला। अब इसमें से भी एक माइनस वन फिर मॉड, तो अब दो की जगह तीन आ जाएंगे, ये हट हट वाली शेप समझ में आ रहे हो, ये वाली, ये कितने आ जाएंगे, ये तीन आ जाएंगे, और फिर एक बार और करोगे तो ये चार आ जाएंगे, वो ये दिख रहे। अब कुछ लोग बोलेंगे सर आपको नंबर्स कैसे पता चले कि वन टू थ्री फोर ये ऐसे ही जाने वाला है, तो मैंने कहा देख लिया यार, फाइव पर वैल्यू यहां पर कितनी आ रही है, इस पूरे की वन आ रही है ना, तो एक बार ऊपर है एक बार नीचे खिसकाओगे, हाँ फाइव पे रखे देख लेते हैं, मतलब वैसे दिख ही रहा साफ साफ जीरो ही आ जाएगा। फाइव रखने पर ये देखो क्या हो जाएगा, ये जीरो, माइनस वन का मॉड वन, वन में से वन गया सर ये जीरो, तो ये यहां तक तो कहानी जीरो होगी, माइनस वन का मॉड वन, वन में से वन गया जीरो, ठीक है, हाँ है ना। और बीच में एक आपके पास चौंच देनी है आपको, ठीक है। आप आराम से इसको वेरीफाई कर सकते हैं, कोई घबराने वाली बात है नहीं। अब चाहो तो टू पर वैल्यू देख लो, वन आएगी, जैसे यहाँ पे टू रखा, दो में से पांच गया तो तीन, तीन में से एक गया दो, दो आ, दो रख रहा हूं ना, तो ये तीन, तीन में से एक गया दो, दो में से एक गया एक, एक में से एक गया जीरो, जीरो में से एक गया माइनस वन का मॉड वन। तो ये सारी वैल्यूज जो आपको दिखाई दे रही है, this is nothing but one. Zero रखने पर भी यही आएगा मेरे ख्याल से, जीरो रखोगे पांच, पांच में से एक गया चार, चार में से एक गया तीन, तीन में से एक गया दो, दो में से एक। तो ये वाली जो वैल्यू आपको दिख रही है, दिस वैल्यू इज वन, ठीक है। आराम से इस ग्राफ को बनाइएगा। सर हमने क्या किया, इसका लेफ्ट हैंड साइड का ग्राफ बना लिया, what about right hand side? तो देख भाई, ये जितनी भी लाइंस आपने बनाई है सबका स्लोप प्लस वन है। जो इस तरफ वाली है ना, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली, वैसे भी देख सकते हो आप, जब आपने ये लाइन बनाते हो आप x माइनस फाइव वाली, इस तरफ वाली लाइन, इसका स्लोप तो वन ही होता है, हमने स्लोप थोड़ी चेंज किया, हम तो ग्राफ को नीचे खिसका रहे हैं, मॉड ले रहे हैं, ग्राफ को नीचे खिसका रहे हैं, मॉड ले रहे हैं। तो जो इस तरफ घूमी हुई लाइंस है, इस तरफ वाली जो लाइंस है उनका स्लोप वन है और इस तरफ वालियों का स्लोप जो है दैट इज माइनस वन. ऐसा क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि अब मुझे इसी ग्राफ पर एक बनाना है ग्राफ y बराबर x माइनस ए का। तो सर ये एक लाइन है जिसका स्लोप कितना है, जिसका स्लोप आप बोल सकते हो सर ये वाली लाइन जो है, एक सेकेंड इसको मार्क कर दो कि ये ए का सॉल्यूशन है, ये वाली जो लाइन है इसका स्लोप होगा सर वो भी वन, तो मतलब इसको मैं कहीं ना कहीं ऐसे बना लूं, ठीक है, ये वाली लाइन ये होगी। अब वो बोल रहा है कि इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हमें चाहिए, तो भाई साहब अगर आपको इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन चाहिए तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का जो ग्राफ है वो थोड़ी देर के लिए ओवरलैप करवा दो, क्योंकि जहां पर ओवरलैपिंग होगी वहां पर एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन नहीं आएगा, वहां पे इनफाइनाइट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आएंगे। जैसे आप इस लाइन को ऐसे बना दो इसके ऊपर थोड़ी देर के लिए, तो आप बोल सकते हो कि ये वाला ग्राफ और ये वाला ग्राफ अब ओवरलैप कर गया। ये ग्राफ ये कब बनेगा, जब आप ए की वैल्यू वन लोगे, क्योंकि y बराबर x माइनस वन बन जाएगा यहां पर कहानी। फिर एक बच्चे ने बोला सर ये क्यों, मैं तो ये करवाऊंगा, देखना जरा। उसने बोला कि सर यहां भी तो कर सकते हैं, मैंने कहा बिल्कुल। ये वाला लाइन कौन सी हो जाएगी, दिस इज y बराबर x माइनस थ्री। तो y बराबर x माइनस थ्री में भी सेम कहानी है, वो फिर से ओवरलैप कर गया। इतने पार्ट के लिए ग्राफ दोनों सेम हो गए, that means infinite number of solutions आ गए। अब आप मुझे बताओ इनफाइनाइट सॉल्यूशंस के लिए ए की वैल्यू क्या क्या हो सकती है। उसने सवाल की लैंग्वेज ही ऐसी यूज की थी कि एक वैल्यू या एक वैल्यू आए तो वही बता देना, एक से ज्यादा आए तो उनका सम बता देना। तो एक तो आ रहा है सर वन, फिर थ्री पर, टू पर कुछ नहीं होगा, क्योंकि अगर आप टू पर बोलोगे तो इस लाइन और इस ग्राफ का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन एक ही आएगा, हमें infinite number of point of intersection चाहिए। तो एक, तीन, पांच, सात और नौ, सर इन सबका अगर मैं सम की बात करूं तो सम हमारे पास में आ रहा है नौ और एक दस, दस और पच्चीस, दस दस बीस और पांच पच्चीस। देख लेना भाई कैलकुलेशन एकदम ठीक है क्या? हाँ, पच्चीस इज द करेक्ट आंसर. तो इसका जो ऑप्शन हो गया वो क्या हो जाएगा सर, इसका ऑप्शन हो जाएगा पी। अभी मैं आपको मैच दी कॉलम उस तरीके से कर रहे हैं हम लोग जैसे क्लास में प्रैक्टिस करते हैं, बट आप पेपर में जाओगे तो एक चीज ध्यान रखना, वहां पर कई कई बार क्या होता है, जो आप नीचे ऑप्शंस देखोगे ना, अब इसके भी बनाए जाते हैं कि एक आपको ऑप्शन दिया जाएगा जिसमें ए जो है वो क्यू से मैच हो रहा होगा, बी जो है वो पी से मैच हो रहा होगा, तो हमें सही मैचिंग वाले ऑप्शन को टिक करना होता है। तो उसमें एक फायदा ये निकल के आता है कई कई बार कि हमें सारे पार्ट सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है, हाँ ना। हो सकता है वो एक ही ऑप्शन ऐसा हो जिसमें ए जो है वो आर से मैच कर रहा हो और बी जो है वो पी से मैच कर रहा हो और बाकी और कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो आप अगर इन दोनों के जवाब पे कॉन्फिडेंट हो, आपने सही से निकाला है, तो बाकी दोनों सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। आई होप आपने इतना सब सीख रखा है क्योंकि आपने jee advanced के टेस्ट दिए हैं, ठीक है। तो ये चीज का ध्यान रखना, कई कई बार ये चीज काम आ जाती है। बट अभी हम देख रहे हैं पूरा, find the value of C, C की वैल्यू बताओ, दिखने में एक डरावनी सी सीरीज, आ जाओ भाई सी की वैल्यू भी बताएंगे, है ना, सी की वैल्यू भी बता देंगे, आ जाओ।
तो सर ये लो, इसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, थोड़ी सी जगह बना रहा हूं बस, ठीक है, थोड़ी सी क्या कर रहा हूं, जगह बना रहा हूं, देखो, ठीक है, एक सेकेंड, बन गई जगह। चलिए ऑप्शन नंबर सी चेक करते हैं, फटाफट बताइएगा प्लीज। सर फिर से देखना, इस सवाल में आप ये बोल सकते हो कि दो पार्ट ये जो है ना ए और सी, ऐसे नहीं लाए गए बेटा आपके लिए questions, these are most important questions. अब इसमें भी एक कॉन्सेप्ट लग रहा है जो कि jee advanced 2019 और jee advanced 2018 या फिर 20, 2019 और 20 में ये वाला कॉन्सेप्ट जो है वो यूज हुआ है, जिसमें वो सीरीज के थ्रू जाते हैं। ध्यान सुनना। अब यहां पर उन्होंने तो क्या छोटी हल्की शक्ल यूज की थी, मैं आपको वो सवाल दिखाई देता हूं, मैं होमवर्क के लिए लेके आया था। उस सवाल को और थोड़ा डरावना बना दिया, जैसे ये वाला है, ये jee advanced 2020 का सवाल है और 2019 में भी एक सवाल आया था। सर ये वाला सवाल उसने यूज किया, इसकी शक्ल तो आसान है। अब इसी शक्ल को डरावनी बनाई गई है, थोड़ी गंदी बनाई गई है, क्योंकि अपीयरेंस ऑल्सो मैटर्स। मैंने बोला ये वाले सीरीज का सम बताइए प्लीज। तो ठीक है सर, इसको ध्यान से देखते हैं। पहले आपको ये चीज पता होनी चाहिए, वन थिंग इज, यहाँ पे 45 लिखा हुआ है, एक चीज आपको ये पता होनी चाहिए कि 45 का स्क्वायर ही 2025 होता है, है ना। 45 का स्क्वायर ही क्या होता है, 2025 होता है, है ना। और दूसरी चीज, अगर मैं इस चीज को ऐसा देखूं कि फॉर्मेट इसका ये वाला बन रहा है, ध्यान सुनना, दैट इज ए की power x upon a plus root a, एक सेकेंड, हाँ, ए की पावर x अपॉन ए की power x plus root a. देखना जरा, ऐसा कुछ बन रहा है क्या, एक बार थोड़ा समझने की कोशिश करो। अगर मैं x की वैल्यू 1025 लूं, सॉरी x की वैल्यू वन अपॉन दो हजार पच्चीस लूं तो ये वाला आंसर आएगा, है ना। x की वैल्यू टू अपॉन दो हजार पच्चीस लूं तो ये आएगा, क्योंकि आप a की वैल्यू आपको बता देता हूं मैं, इसके अंदर हमने a पुट किया है 2025 और हमारे पास में रूट ए कितना हो जाएगा सर, रूट ए हो जाएगा 45। क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ जी। अब सर ऐसा फायदा क्या होता है इसमें, मैंने कहा इसमें भी कहानी वही है। देखो आप पहली टर्म में x की वैल्यू एक बटे दो हजार पच्चीस पुट कर रहे हो और लास्ट टर्म में क्या हो रही है दो हजार चौबीस बटे दो हजार पच्चीस। तो पहले वाले में जो x की वैल्यू पुट हुई प्लस लास्ट वाले में जो x की वैल्यू पुट हुई, इन दोनों का सम आ रहा है सर वन, है ना। और मैं आपके लिए एक जोरदार चीज बता दूं कि इस केस में f of x plus f of one minus x ये वन होता है जी, ठीक है, है ना। अब कुछ लोग बोलेंगे सर ये कहां से वन आ गया, तो आप तो हमें बताओ, तो मैंने कहा चेक कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं कि एफ एक्स अगर ये है, एफ एक्स अगर ये है तो f of x plus f of one minus x one आएगा, दोनों का सम। तो एफ एक्स अगर ये है तो फटाफट बता दो, एफ एक्स तो ये रहा, ध्यान से देखना, फ्री हैंड में कैलकुलेट कर लेते हैं। ये हमारा एफ एक्स है, तो f of one minus x क्या हो जाएगा सर, ए एक्स की जगह वन माइनस एक्स रख दो, ठीक है जी। तो ये लिखा हुआ है ए अपॉन ए की power x, this is a upon a की power x plus root a. ठीक, एलसीएम, यहाँ पे जब एलसीएम लोगे तो ये कितना आ जाएगा, ए अपॉन ए की पावर एक्स, और यहाँ आ जाएगा a plus root a, a की पावर एक्स अपॉन ए की पावर एक्स। ये, ये गया, ये आ जाएगा a upon a plus root a, a की पावर एक्स। अब आप एक काम करो, इस पूरे में से रूट ए कॉमन ले लो ऊपर नीचे से, तो रूट ए कॉमन लिया तो ये आ जाएगा रूट ए प्लस ए की पावर एक्स, और ऊपर लिखा हुआ है root a into root a, ये और ये कैंसिल हो गया। तो बेसिकली सर ये वाली पूरी टर्म बची, ये ध्यान से देखो, ये मैं इसी को सॉल्व करके बुलाया हूं, ठीक है। अब इन दोनों को जोड़ दो, क्योंकि ये तो एज इट इज थी, तो दोनों का डिनोमिनेटर देखिए ध्यान से सेम है, तो ए की power x plus root a, और इसका जो न्यूमरेटर है वो ए की पावर एक्स है, और इसका जो न्यूमरेटर है वो रूट ए है। ये लो भाई, ये कांस्टेंट आ गया, दैट इज वन। तो वो वाली चीज, ये वाली प्रॉपर्टीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, नोट्स में बताई जाती है। और ठीक है सर, इस पे jee advanced सवाल पूछ चुका है दो तीन बार, उसी पे ही स्ट्रक्चर पे ये सवाल बना है। अब कुछ बच्चों को ये नहीं समझ में आएगा कि सर ये फिर ये पावर का क्या खेल है। अरे मैंने कहा पावर का कोई खेल नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको इसमें एक्स की वैल्यू, अबे हट जा भाई, तू भी jee advanced क्वालिफाई करने के लिए तैयार है, मर भी नहीं रहा मच्छर। अगर मान लो मैं इसमें x की वैल्यू एक बटे दो हजार पच्चीस पुट कर दूं, x की वैल्यू एक बटे दो हजार पच्चीस पुट करना मतलब आप यहां पर एक बटे दो हजार पच्चीस और यहां पर भी एक हजार एक बटे दो हजार पच्चीस लिख रहे हो, ठीक है, हाँ है ना। तो ये दिखने में ऐसा ही होगा, पर ये पूरी इक्वेशन क्या बनेगी, ध्यान सुनना, एफ ऑफ एक बटे दो हजार पच्चीस और ये वाली वैल्यू अपने आप बन जाएगी एफ ऑफ दो हजार चौबीस बटे दो हजार पच्चीस। तो मतलब सर इस प्रॉपर्टी ने क्या किया, इसकी और इसकी वैल्यू का सम बना दिया वन। फिर सर वापस सेकंड और सेकंड लास्ट की सम भी क्या आ जाएगा, दैट इज वन। तो मुझे ये बता दो टोटल टर्म्स कितनी है सर, एक फिर दो फिर तीन, ऐसे करते करते दो हजार चौबीस तक गया है, और हर एक दो को मतलब हर एक का पेयर बना के सम एक आ रहा है। तो ऑब्वियसली सर इस पूरे की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दैट इज दो हजार चौबीस बटे दो, जिसको आप एक हजार बारह बोलते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा एस, ठीक है। लास्ट वाला जो है वो थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है, थोड़ा सा आप कैलकुलेट कर सकते हो, उसमें कुछ है नहीं, ठीक है। हाँ, जल्दी से देखो भाई क्या है, चलिए। तो वो बोल रहा है सर डी पार्ट, जल्दी से देखना, वो बोल रहा है डी पार्ट कि एफ एक्स एक लीनियर फंक्शन है, ए एक्स प्लस बी, पूरी जानकारी आपको हमेशा पढ़नी होती है, ए और बी इंटीजर है, बहुत बढ़िया। F of f of zero zero है, तो मुझे एक बात बताओ, f of f of zero zero है, ठीक है।
एक जानकारी तो ये है। And f of f of f of four, f चार बार, ओ भाई एफ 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 ए, ये नौ है। क्या पूछना चाह रहे हैं भैया? चार बार में जीरो डालें तो वैल्यू क्या आएगी? बहुत बढ़िया, यहां पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहां पर वैल्यू टेन पूछी है भैया ने, ठीक है। F of f of f चार बार के अंदर टेन अगर हम पुट करें तो क्या आंसर आएगा? आ, ये क्या होगा? ठीक है जी, बस ये ध्यान रखना कि ए और बी इंटीजर है। शुरू हो जाओ। मैंने पूछा एफ ऑफ जीरो कितना होगा, तो सर एफ ऑफ जीरो हो जाएगा हमारे पास में, एक्स की जगह जीरो पुट करो दैट इज बी। तो मैंने पूछा f of f of zero कितना हो जाएगा, तो सर जहां पर आपको एक्स दिख रहा है वहां पर एफ ऑफ जीरो रखो, एफ ऑफ जीरो बी है, तो this is a b plus b हो जाएगा। और ये वाली वैल्यू आपको दे रखी है जीरो के बराबर, अगर ये जीरो के बराबर दे रखी है तो बी कॉमन आ रहा है, b into a plus one, ये आ जाएगा आपके पास में जीरो। अब यहां से दो पॉसिबिलिटी निकल के आती है सर, या तो बी जीरो होगा या ए माइनस वन होगा। आगे बढ़ने से पहले हम ये ध्यान रखेंगे। अब यहां आ जाओ, ठीक है, तो मैं आपसे पूछूं what is f of four, f of four कितना है, तो वो आ जाएगा sir four a plus b. मैंने कहा f of f of four कितना है, ये वाली पूरी जगह आपको चीज आपको एक्स की जगह रखनी है, तो a into four a plus b plus b, ठीक है, ये f of f of four होगा। एक बार इसको ध्यान से देखो सर, ये आ जाएगा four a square plus a b plus b. अब मैं आपसे पूछ रहा हूं तीन बार f of f of f of four, ये कितना हो जाएगा भाई बता दो। तो ये वाली पूरी वैल्यू उठाकर आपको एक्स की जगह रखनी है, तो दिस इज ए इंटू और एक्स की जगह हमने लिखा four a square plus a b plus b और लास्ट में एक बी है, तो भाई साहब ये क्या बन जाएगा, बहुत कैलकुलेशन करवा रहे हो तो भैया, हाँ एडवांस में कैलकुलेशन भी तो होती है, ये बन जाओ सर बराबर दे रखा है नौ के, ए और बी इंटीजर है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है, और ए और बी इंटीजर है। दूसरा इन दोनों के बीच में ये दोनों वैल्यू नहीं है, ये ध्यान रखना, इन दोनों के बीच में लगा हुआ है और, या तो बी जीरो होगा या ए माइनस वन होगा, या दोनों एक साथ भी कलेक्टिवली भी ट्रू हो सकते हैं। तो हमने क्या किया, चेक करना स्टार्ट किया। हमने बोला अगर मान लो ए जीरो हो जाए, है ना, सॉरी बी जीरो हो जाए, तो जैसे ही मैं बी को जीरो करूंगा, एक दो तीन, तीन टर्म गई, यहां से फोर ए क्यूब बराबर नौ आ जाएगा, तो ए की वैल्यू नौ बटे चार आ जाएगी। This is rejected. Sir rejected का है क्योंकि ए और बी दोनों इंटीजर है, वो वाला वैल्यू लेनी है। अच्छा तो सर ये वाला पॉसिबिलिटी तो रिजेक्ट ही होगी, सॉरी ये वाली नहीं, ये वाली। तो अब एक काम करो, इसमें दूसरी पॉसिबिलिटी चेक करो, अगर ए की वैल्यू माइनस वन हो जाए तो सर ये आएगा माइनस फोर ए सॉरी ए की जगह वन रखा, माइनस वन रखा तो ये माइनस वन बन जाएगा, तो minus four plus b minus b, यहां पर ए की जगह माइनस वन, यहां पे भी माइनस वन, और प्लस बी बराबर नौ, and in and in. B की जगह सर नौ और चार तेरह, ये सेट बैठ रहा है क्या, तेरह, ये ठीक है सर, दोनों इंटीजर आ रहे हैं, पॉजिटिव इंटीजर थोड़ी बोला था। <laughs> तुम भी ज्यादा सोच लेते हो, है ना, कई बार तुम सोचते ही रहते हो। It is time to act. A की जगह माइनस वन और बी की जगह तेरह। सर कैलकुलेशन कैलकुलेशन, कोई बात नहीं। अब वो पूछ रहा है कि एफ के अंदर, एफ के अंदर, ओ भाई पहले तो ये बताओ अगर एफ एक्स ये है, जल्दी से बताइएगा please, what is f of f of x, तो f of f of x कितना हो जाएगा सर? यहां पर x की जगह आपको x ही ये वाली वैल्यू पुट करनी है, तो minus x plus thirteen plus thirteen, sir ये आ जाएगा x माइनस थर्टीन, ओड़ी बाबा। तो f of f of x जो है वो कितना आ रहा है, x आ रहा है। तो एक बात बताओ, अगर मैं इसी में आपको f of f of ten पूछने के लिए बोलूं तो, तो सर ये टेन ही तो हो जाएगा, तो इतनी वैल्यू हमारे पास में कितनी होगी, टेन होगी, क्योंकि आपने x की जगह क्या पुट कर दिया, टेन, ठीक है, हाँ है ना। अब सर जब ये पूरा टेन हो गया तो अंदर बचा क्या, दो बाहर वाले f बचे, इस पूरे प्रोग्राम की जगह दस बचा। मैंने कहा ये तो फिर वही बन गया, बोले हाँ इस पूरे की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, इस पूरे की वैल्यू हो जाएगी ten. Option Q is correct, ठीक है, हाँ है ना। I hope आपको सारे पार्ट समझ में आए होंगे, कोई परेशानी वाली बात है नहीं। और एक हैवी सवाल बना दिया है, ऑल्दो जो match the column JEE advance में आएंगे वो इतने हैवी नहीं आते हैं, मतलब इसका हर एक पार्ट अपने आप में काफी अच्छा खासा सवाल था, बट यस आई होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। डरना नहीं है अपीयरेंस देखकर, सवाल समझना है कि भैया चाहता क्या है, क्लियर है। चलिए भैया आ जाइए अगली सवाल की ओर टूट पड़ते हैं। ओ भाई <laughs> डरना नहीं है सवाल देखकर, आराम से देखना कि वो चाहता क्या है और अपनी ऑब्जर्वेशन चीजें जो आपने सीखी है वो दिमाग में रखते हुए आपको इस पे अटैक करना है, ठीक है। आराम से देख लीजिए, आप वीडियो पॉज कर सकते हैं, सोचो इसके बारे में। एक फंक्शन दे रखा है सर, ये वाला पूरा फंक्शन है, बहुत बढ़िया, और रुक नहीं रहा है, आगे चलता जाएगा, प्लस साइन के बाद में ये प्रोग्राम भी है। Wow, be defined on the set of real number जिसमें से ए पॉजिटिव है, बी और C D, A positive B यहां पर है, सी यहां पर है, डी यहां पर है, ये रियल नंबर्स हैं। F of minus seven seven है, f of minus five minus five है, f of minus two three है, then the minimum number of zeros, इस फंक्शन के मिनिमम नंबर ऑफ जीरोस क्या होंगे। चलिए जी देखो, अब मुझे एक चीज यहां पे साफ साफ दिखाई दे रही है। जब इस प्रकार के सवाल हमने क्लास में किए हैं कि मिनिमम नंबर ऑफ जीरोस या मिनिमम नंबर ऑफ थिंग्स, तो हम क्या करते हैं, ग्राफिकल आइडिया लेते हैं। समझ में आया? हम क्या लेते हैं, एक ग्राफिकल आइडिया की हम बात करेंगे कि भाई साहब इसका ग्राफ बनेगा कैसा।
ठीक है, इसका हम क्या लेने वाले हैं दोस्तों, ग्राफिकल आइडिया। कैलकुलस में ग्राफ इज वेरी इंपॉर्टेंट, आप आराम से सोच सकते हो। ऐसा नहीं है कि ग्राफ बनाने के लिए सर इसके dy by D x पे चले जाएंगे ना भाई, वो नहीं बोल रहा हूं। आप इसका एक ग्राफिकल आइडिया लो, और वो ग्राफिकल आइडिया लेने से पहले एक सिंपल सी चीज और बताइएगा प्लीज, क्या आप सभी लोगों को ये फंक्शन ऑड दिखाई दिया क्या? सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही थी, ऑड फंक्शन। सर कैसे पता चला, कैसे पता चला? ऐसे आंखें फाड़ के इसको देखने पर, ठीक है। मुझे एक्चुअल में अगर मैं बताऊं तो हिंट कहां से लगा, इस टर्म को देखकर, क्योंकि ये ऑड फंक्शन में यूज होती है ये वाली टर्म, ये जो फंक्शन है ये ऑड होता है। इतना सोचने के बाद इसकी तरफ ध्यान दिया, ये भी ऑड है, इसकी तरफ ध्यान दिया, ये तीनों ऑड है, पावर 17 वो भी ऑड है, ये इतना फंक्शन इवन है, ये दोनों फंक्शन ऑड है, तो ऑड इंटू ऑड, सॉरी ये भी ऑड है, ये तीनों ही ऑड है, बिल्कुल सही। तो मतलब सर इसकी हर एक टर्म ऑड है। कुछ लोगों को बात समझ में आई नहीं होगी। ऑड फंक्शंस भाई साहब उनको बोलते हैं कि f ऑफ माइनस एक्स बराबर माइनस एफ ऑफ एक्स। इस पूरे में अगर आप x की जगह माइनस एक्स रखोगे तो ये नेगेटिव साइन को बाहर कॉमन लाकर खड़ा कर देगा। सर ये कैसे बात थोड़ी कम समझ में आई, तो मैंने कहा x की जगह माइनस एक्स, फटाफट देखना भाई। तो जैसे ही मैं x की जगह माइनस एक्स रखूंगा, सर पहले वाले में जरा बोलना f ऑफ माइनस एक्स, तो a माइनस एक्स की पावर 17, इसमें तो माइनस साइन कॉमन आ गया। अब अगला देखो, ये ऑड, ये ऑड, ये ऑड, तो यहां पे माइनस साइन रखोगे, यहां माइनस रखोगे, यहां माइनस रखोगे, तीन माइनस आगे आ जाएंगे, तो तीन माइनस आके मल्टीप्लाई होंगे, तो मेरे ख्याल से आप समझ गए। दूसरी टर्म भी समझ में आ गई। तीसरी टर्म देखो, c इंटू माइनस एक्स का स्क्वायर और signum sine of minus x, सुनते जाना आराम आराम से। साइन एक ऑड फंक्शन है, सिग्नम भी एक ऑड फंक्शन है। ये माइनस साइन को यहां भेजेगा और सिग्नम भी ऑड है, ये माइनस साइन को यहां भेज देगा, मतलब इस पूरी टर्म में भी एक नेगेटिव साइन बाहर आ जाएगा क्योंकि ये तो गायब हो गया, माइनस एक्स का स्क्वायर है ना, समझ में आया? तो ये पूरा फंक्शन ऑड, ये इवन, पूरा एक माइनस साइन बाहर आ गया, तो ये वाली टर्म भी पूरी की पूरी ऑड। सर ये वाला तो ऑड पता ही है, इसमें x की जगह माइनस एक्स रखोगे तो ये क्या बन जाएगा, this is d log minus x, मैं x की जगह माइनस एक्स रख रहा हूं तो यहाँ पे तो माइनस साइन रिफ्लेक्ट होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन दिखाई देगा, इसमें नहीं दिखाई देगा, पावर इवन है। इसी को ही सही करके आप ऐसा लिख सकते हो, ये ठीक है क्या, इसी का ही रूट ले सकते हो, मतलब इसको रैशनलाइज कर लो, तो ये आ जाएगा one plus x square minus x square upon one plus x square plus x, ठीक है, लॉग के अंदर ये और ये पूरा कैंसिल हो गया, ये तो वन आ गया और ये लिखा हुआ वन अपॉन डिनोमिनेटर, तो वन अपॉन समथिंग को आप ऐसा लिख सकते हो। ये सारी चीजें क्लास में बता रखी हैं। अब ये पावर माइनस साइन आगे आ जाएगी तो ये भी ऑड है। अब भैया इस पे आ जाओ, इसमें x की जगह माइनस एक्स रखोगे, इसमें इस पूरी टर्म में जरा देखना x की जगह माइनस एक्स रखोगे तो क्या बनेगा, वन पहले लिख रहा हूं, this is one minus x का मॉड बन जाएगा, माइनस के बाद में सर यहां बन जाएगा माइनस एक्स माइनस वन का मॉड। अब ध्यान से देखो, माइनस साइन आप मॉड के अंदर लगाओ ना लगाओ, तो ये एक्स प्लस वन का मॉड लिखा हुआ है और ये वन माइनस एक्स का मॉड लिखा हुआ है, तो जो आपको दे रखा है उसका अपोजिट साइन का बन गया सर। अब चाहे वन माइनस एक्स का मॉड लिखो या मॉड के अंदर एक्स माइनस वन लिखो, एक ही बात है। तो इसमें से एक माइनस साइन कॉमन लोगे तो एक माइनस साइन इसका भी बाहर आ जाएगा, और आप इसकी जगह, इसमें एक्स की जगह माइनस एक्स रख के देखो, एक साइन इसका भी आएगा। तो मैंने आपको तेजी तेजी में ये प्रूव कर दिया कि ये पूरा फंक्शन ऑड है। चलिए सर, बहुत बढ़िया। तो इसका मतलब सर हमें एक चीज पता चल गई, ऑड में दो तीन बातें समझ में आई कि अगर फंक्शन ऑड है, अगर फंक्शन ऑड है और जीरो पर डिफाइंड है, आप आराम से देख सकते हो जीरो इसको किसी को भी तकलीफ नहीं दे रहा, तो जीरो पर वैल्यू अगर डिफाइंड है और साथ में ऑड है तो जीरो पर वैल्यू जीरो आती है, तो एक रूट तो हमें वहां से पता चल गया। दूसरा सर माइनस सेवन पर वैल्यू अगर सेवन आ रही है तो सेवन पर वैल्यू माइनस सेवन आएगी, यही तो होता है ऑड फंक्शन, नहीं समझे? अरे भाई अगर टू पर वैल्यू थ्री आ रही है तो माइनस टू पर वैल्यू माइनस थ्री आएगी, अपोजिट साइन की आएंगी। तो मैंने क्या किया, माइनस सेवन पर वैल्यू सेवन आ रही है तो सेवन पर वैल्यू माइनस सेवन आएगी, वैसे ही फाइव पर वैल्यू कितनी आएगी सर, माइनस फाइव पर माइनस फाइव आ रही है तो फाइव पर भी फाइव आएगी, माइनस टू पर थ्री आ रही है तो टू पर माइनस थ्री आएगी, दोनों अपोजिट साइन के होंगे। ये सारी चीजें इसको फॉलो करनी चाहिए, ठीक है। अब सर ग्राफिकल आइडिया हमें थोड़ा बहुत लेना है, आ जाइए जी, ठीक है। तो माइनस सेवन पर वैल्यू सेवन, माइनस फाइव पर वैल्यू फाइव और माइनस टू पर वैल्यू थ्री, नहीं माइनस फाइव पर वैल्यू माइनस फाइव है ना, नीचे एक्स एक्सिस के, और माइनस टू पर वैल्यू थ्री। बीच में हमने पता किया जीरो पर वैल्यू जीरो आ रही है फंक्शन की, है ना। और अब इसका रेप्लिका समझ में आया, माइनस टू पर वैल्यू थ्री है तो टू पर वैल्यू माइनस थ्री होगी, माइनस फाइव पर वैल्यू, माइनस फाइव पर वैल्यू अगर आपकी माइनस फाइव है तो प्लस फाइव पर वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, फाइव, और माइनस सेवन पर वैल्यू सेवन है तो प्लस सेवन पर वैल्यू माइनस सेवन हो जाएगी जी, है ना। आपने सुना होगा ऑड फंक्शन जो है that is symmetrical about origin, तो ग्राफ इसका जो है वो ऐसे ही बनेगा। क्लियर है क्या, मेरी बात समझ में आती है? तो बस एक हल्का सा आइडिया आप ले सकते हो ऐसे करके।
एक, हाँ मिनिमम नंबर ऑफ रूट्स की बात की है ना, तो ऐसा आप बोल सकते हो, ऐसा एक ग्राफ बनेगा। ये अगर नीचे जा रहा है, हाँ बिल्कुल सही, इसमें जो इंपॉर्टेंट सोचने वाला पार्ट है उस पर अभी रुक जाते हैं, ठीक है, हाँ है ना, ठीक है, आराम सुनना। तो ये एक ग्राफ बनेगा जो जो वैल्यूज उसने देखी ऑड और इन वैल्यूज की मदद से। अब मेरी बात ध्यान सुनना कि मैं इतने रूट तो कमेंट कर ही सकता हूं, एक दो तीन चार पांच, पांच रूट तो मुझे दिख रहे हैं। अब अगर ये ग्राफ गया नीचे तो ये जाएगा ऊपर। क्या आपको ये पता है कि ऑड फंक्शन का जो ग्राफ होता है, जैसे यहां पे मैंने वाई एक्सिस नहीं बनाई है, तो ऑड फंक्शन का ग्राफ ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिकल होता है। मतलब ओरिजिन से जितना आप लेफ्ट में और राइट में जाओगे, जैसे आप यहां पर आगे राइट में टू डिस्टेंस आ गए तो लेफ्ट में भी टू डिस्टेंस गए तो माइनस टू पे पहुंच गए, तो दोनों पर वैल्यू एकदम अपोजिट होंगी। एकदम अपोजिट मतलब कि एक पर अगर पॉजिटिव आ रही है तो दूसरे पर नेगेटिव आएगी। ये जरूरी नहीं है कि टू पर ही पॉजिटिव आए, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो मतलब सर अगर ये ग्राफ यहां से नीचे गया तो इसकी बाउंडेशन हो जाएगी यहां से ऊपर आना, और अगर मान लो ये ग्राफ ऐसे ही चला गया तो फिर ये ठीक है, ये ऐसे आ जाएगा। तो अगर ये नीचे गया तो मतलब सर रूट चेंज होंगे, बिल्कुल सही। दैट मींस हमें अब चेक करना पड़ेगा। मतलब जब हम x को माइनस इंफिनिटी लेके जा रहे हैं तो अब मुझे बताओ क्या ख्याल है इस सवाल में, as x approaches to minus infinity. आप चाहो तो प्लस इंफिनिटी का भी पता कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, हाँ वो ज्यादा आसान रहेगा। चलो as x approaches to plus infinity, बताओ भैया क्या हो रहा है। ये जो पहले वाली टर्म है x की पावर 17, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं a into x की पावर 17 इंफिनिटी की तरफ जाएगा, क्योंकि a आपको पॉजिटिव दे रखा है। मतलब सर ये पूरा इंफिनिटी जा रहा है, उसके बाद एक पॉजिटिव नंबर मल्टीप्लाई है तो इंफिनिटी। सर ये वाली टर्म, सर ये कुछ नहीं, ये फ्लक्चुएट करेगी माइनस वन और वन के बीच में, तो ये कहीं नहीं जा रही, माइनस वन और वन के बीच में झूल रही है, ठीक है। सर सिग्नम, अच्छा इंफिनिटी पर ये फ्लक्चुएट करेगा, ये प्लस या माइनस कुछ हो सकता है, बट हाँ एक्स स्क्वायर है, ध्यान सुनना, एक्स स्क्वायर है, सुनने वाली बात है कि प्लस इंफिनिटी ले जाने पर साइन की वैल्यू पॉजिटिव या नेगेटिव में से कुछ होगी, माइनस वन और वन के बीच में। पॉजिटिव हुई तो सिग्नम की वैल्यू प्लस वन, नेगेटिव हुई तो सिग्नम की वैल्यू माइनस वन और जीरो हुई तो वैल्यू जीरो। इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है एक्स स्क्वायर, तो ये वाली जो टर्म है ना c x square signum of sine x, ये वाली टर्म हम एक्चुअल में बता नहीं सकते कि ये जाएगी कहां, बट यहां पॉजिटिव या नेगेटिव इंफिनिटी के बीच में ही कुछ ना कुछ आंसर इसका आएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर वाली टर्म तो इंफिनिटी जा रही है, ये सिर्फ साइन का रोल प्ले करता है सिग्नम, ठीक है। आ जाइए इधर वापस डी, वैसे तो सबसे बड़ी पावर 17 है यार, इनमें से वैसे भी मैं एक चीज बोल सकता हूं, इनमें सबसे तेजी से कौन बढ़ता है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन बैठता है। एक्सपोनेंशियल फंक्शन को एक बार ध्यान से देखोगे, एक्स को इंफिनिटी ले जाने पर ये वन की ओर जाएगा, ठीक है, तो इसका तो रोल ही खत्म हो गया। उसके बाद में सबसे तेजी से कौन बढ़ता है, जिसकी सबसे बड़ी पावर हो। तो ये प्लस इंफिनिटी की तरफ जा रहा है, तो ये सारी की सारी टर्म्स प्लस इंफिनिटी की तरफ जाएंगी, ठीक है। ये सारी की सारी टर्म्स कहाँ जाएंगी, प्लस इंफिनिटी की तरफ, क्योंकि सबसे बड़ी पावर 17 है उसकी पावर, तो वो जा रही है प्लस इंफिनिटी की ओर। तो मैं ये बोल सकता हूं इसी के ही बेसिस पर, ठीक है, बाकी आपको चेक करने की जरूरत भी नहीं है। हाँ, इससे बड़ा, इससे तेजी से कोई अगर इंफिनिटी की तरफ जा सकता था वो था एक्सपोनेंशियल पार्ट, तो मैंने इसको चेक कर लिया। ये भाई साहब वैसे भी कहीं इंफिनिटी इंफिनिटी कहीं नहीं जा रहे। अगर मैं इसमें एक्स को इंफिनिटी लेके जाता हूं तो ये वाली टर्म बनेगी इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी का लिमिट का सवाल, ई की पावर एक्स न्यूमरेटर से कॉमन लेना, ई की पावर एक्स डिनोमिनेटर से कॉमन लेना, ये पूरा एक्सप्रेशन वन की ओर जाएगा भाई, ठीक है। तो इसका तो खेल ही खत्म। तो हाँ, अब हम आते हैं कि हम क्या चीज बोल रहे थे कि अगर x जाएगा इंफिनिटी की ओर, मतलब इस तरफ जाओगे अगर आप, तो ये ग्राफ भी इंफिनिटी की ओर जाएगा, मतलब ये वापस आएगा सर ऐसे ऊपर की तरफ, मतलब ये इधर काटेगा, और अगर ये इधर काटेगा तो भैया ये इधर काटेगा। तो एक दो तीन चार पांच रूट तो थे ही, दो रूट और बढ़ गए। उसने बोला the minimum number of zeros that is seven is our F N F. बढ़िया सवाल है, ऑड इवन के जितने कॉम्बिनेशन हो सकते हैं सारे एक ही सवाल में डाल दिए भाई, ताकि तुम्हारा ऑड इवन भी रिवाइज हो जाए और उसके बाद में number of zeros, multiple concept वाले सवाल जो होते हैं ना, उस टाइप का सवाल है ये, जिसमें एक ही कॉन्सेप्ट से आपका काम नहीं चलेगा, आपको मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स आने चाहिए। ठीक है भैया, <clears throat> आ जाओ, पहले ये वाला सवाल करते हैं, फिर करेंगे अगले सवाल। आ जाइए प्लीज, वापस से वीडियो को पॉज कीजिए, आंसर लिखिए। क्या बोल रहा है, एक फंक्शन दे रखा, हाँ अपीयरेंस जो है वो इसी प्रकार की होगी, आप इसकी आदत डाल लीजिए और दो तीन चीजों को मिक्स करके आपके पास सवाल बनाया जाएगा, हम उसकी बात करते हैं। आ जाइए, क्या बोल रहे हैं सर, एफ एक्स एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है, बहुत बढ़िया, और जी एक्स एक फंक्शन है जिसमें उड़ी बाबा sine inverse of two x upon one plus x square involve है, और ये वाला ब्रैकेट, हाँ this denotes greatest integer function, तो ये हमारे पास में ये जो लगा हुआ है this is G I F, greatest integer function. If the set of real values of a for which f of g x का ग्रेटेस्ट इंटीजर, अच्छा ये एक बार और ब्रैकेट लगा दिया, मतलब जी एक्स का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर वो नेगेटिव हो for all x belongs to R is k one k two. क्या है भाई वापस समझो, <laughs> हाँ लैंग्वेज इज वेरी इंपॉर्टेंट, समझ में आएगा नहीं समझ में आया? तो क्या करना है, वो बोल रहा है कि सर यहां पर एक क्वाड्रेटिक फंक्शन दे रखा है, ये आपको दे रखा है एक जी एक्स, जी एक्स में साइन इनवर्स भी इन्वॉल्व है, इस पे लगा है ग्रेटेस्ट इंटीजर, बहुत बढ़िया। If the set of real values of a, a की वो वाली वैल्यूज बताओ जिस पर f of g x negative होगा, ठीक है भाई, और जी एक्स भी नहीं, जी एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर। तो पहले तो एक काम करते हैं, पहले जी एक्स की कहानी सुलटते हैं। आपको अब देखो नोट्स रिवाइज करने का फायदा ये होता है, ठीक है, हाँ है ना, कि sine inverse of two x upon one plus x square का आपको ग्राफ एकदम तुरता फुर्ती में मजे मजे में याद होना चाहिए, है ना। ग्राफ होता है सर ऐसा, जो कि आपको आईटीएफ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions में बनवाया जाता है, ठीक है, हाँ है ना। ये आएगा सर कितना, ये आएगा वन, वन पर वैल्यू आती है पाई बाई टू, और ये वाली वैल्यू आएगी सर माइनस वन, और माइनस वन पर वैल्यू आएगी माइनस पाई बाई टू, है ना। अब ग्रेटेस्ट इंटीजर की प्रॉपर्टी, टू प्लस समथिंग, अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर कोई इंटीजर बैठा है तो वो एज इट इज बाहर आ जाएगा। This is two plus sine inverse of this thing का greatest integer, two x upon one plus x square का ग्रेटेस्ट इंटीजर। अब एक बात बताओ कि इसकी रेंज देखते हुए मुझे बताइए कि इसकी रेंज में कौन-कौन से इंटीजर्स आते हैं। मतलब यहां से मैं आपसे पूछ रहा हूं कि sine inverse of two x upon one plus x square का ग्रेटेस्ट इंटीजर बता दो, ये कौन-कौन सी वैल्यूज ले सकता है। तो सर देख लो, इसकी रेंज में हमारे पास में यहां कहीं पे वन भी आता है, यहां कहीं पर जीरो भी आता है, यहां कहीं पे माइनस वन भी आता है, और रेंज के अंदर सर माइनस टू तो नहीं आता, बट हाँ इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस टू हो सकता है, इस पूरे का ग्रेटेस्ट इंटीजर। मैंने पूछा माइनस टू कैसे हो सकता है भाई? सर माइनस टू इसलिए हो सकता है, मान लो आपने कोई ऐसा एक्स रखा, ठीक है, जिस पर वैल्यू आई फंक्शन की मान लो minus pi by two, minus pi by two मतलब minus one point five seven, minus one point five seven का ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस टू। तो इसकी जो वैल्यू पॉसिबल है वो मैं लिख दे रहा हूं, that is one zero minus one minus two. अब आप मुझे बताओ जी एक्स की वैल्यू क्या क्या पॉसिबल है, what are the possible values of g x. ध्यान सुनना, टू ऑलरेडी आपने बाहर निकाल दिया, इसकी वैल्यू आप बोल रहे हो सर या तो वन हो सकती है, या जीरो हो सकती है, या माइनस वन हो सकती है, या माइनस टू हो सकती है। तो इसकी पॉसिबिलिटी क्या क्या है सर, तीन है, फिर दो प्लस ये दो है, ध्यान रखना, दो प्लस जीरो फिर दो है, फिर एक है और फिर जीरो है। तो मतलब आप ये बोल सकते हो कि जी एक्स जो है वो ऑब्वियसली एक इंटीजर ही आएगा इसकी रेंज में, तो क्योंकि देखो इंटीजर प्लस एनी इंटीजर, तो इसकी रेंज में इंटीजर ही है। तो जी एक्स की वैल्यू ये ये हो सकती है सर जीरो वन टू थ्री। अब जी एक्स आ गया, जी एक्स पे ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा भी दिया तो क्या फर्क पड़ रहा है, जी एक्स ऑलरेडी एक इंटीजर है, तो ये ये बाहर वाला जो यहां ब्रैकेट लगाया ना, इसका कोई फर्क पड़ता नहीं है। अब वो बोल रहा है कि f of g x negative होना चाहिए। अच्छा, इसका मतलब सर आप ये बोलना चाह रहे हो, अच्छा वो एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है जिसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन है, मतलब ओपनिंग अपवर्ड बनेगा, और जी एक्स अब कुछ नहीं है, ध्यान रखना, जी एक्स को अपने दिमाग से निकाल दीजिए, जी एक्स ये चार वैल्यूज है। तो वो बोल रहा है कि इस क्वाड्रेटिक की इन चार वैल्यूज पर वैल्यू क्या आनी चाहिए, नेगेटिव, वहां से ए सॉल्व करो।
चलो भाई, तो जीरो, एक, दो और तीन, इन चार वैल्यूज पे उस क्वाड्रेटिक का ग्राफ नेगेटिव होना चाहिए, मतलब बिलो एक्स एक्सिस होना चाहिए, और उसका ए पॉजिटिव है तो ग्राफ बनेगा कुछ ऐसा। ये हमारे पास में अगर आप चाहते हो कि एफ ऑफ जी एक्स अगर नेगेटिव हो तो ऐसा ग्राफ बनना चाहिए, है ना, ठीक है, हाँ है ना, क्या मेरी बात समझ में आती है? मतलब इन चारों पे उसकी वैल्यू नेगेटिव आनी चाहिए, ठीक है, एक्स चाहे कुछ भी हो। अच्छा, उस अब इस इस चीज को सॉल्व करके आप आंसर निकाल दो, है ना। अब एक बच्चा जो है वो इसको ऐसे सॉल्व करता है कि सर जी एक्स की जगह हम वैल्यू जीरो रख सकते हैं, तो एफ ऑफ जीरो नेगेटिव आना चाहिए, फिर एफ ऑफ वन नेगेटिव आना चाहिए, एफ ऑफ टू नेगेटिव आना चाहिए, एफ ऑफ थ्री नेगेटिव आना चाहिए। आप चाहो तो चारों को सॉल्व कर लो, मैं आपको नहीं रोकूंगा, बट यस आप फर्स्ट और थर्ड का इंटरसेक्शन ले लीजिए, क्योंकि एफ एक्स एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है, तो अगर तीन पर नेगेटिव आ गया और जीरो पर नेगेटिव आ गया तो वन और टू पे ऑटोमेटिकली नेगेटिव आ जाएगा। थ्योरेटिकली आप इस चीज को ऐसे चेक करोगे या फिर आपका जवाब ऐसा कुछ आएगा कि आप चारों को चाहे सॉल्व कर लो, चारों का इंटरसेक्शन लोगे तो फाइनल आंसर इसका और इसका इंटरसेक्शन ही कहलाएगा, बाकी सब लोग इसके अंदर अपने आप आ जाएंगे। चेक कर लेना चाहो तो। मैंने पूछा एफ ऑफ जीरो का मतलब क्या है भाई? एफ ऑफ जीरो नेगेटिव, तो सर एक्स की जगह जीरो पुट कर दो, क्या बचा? ए माइनस टू नेगेटिव चाहिए। और एफ ऑफ थ्री नेगेटिव का मतलब है एक्स की जगह थ्री पुट कर दो, that is nine minus six a हो गया ना, एक्स की जगह थ्री पुट किया तो plus a minus two negative, ये माइनस पांच ए राइट में जाएगा तो प्लस पांच ए और ये हो जाएगा सर सात। ए की वैल्यू आ गई पांच बटे सात से बड़ी और ए की वैल्यू आ गई दो से छोटी। इन दोनों का अगर मैं आपको लेने के लिए बोलूं इंटरसेक्शन तो आप बोलोगे सर ए की वैल्यू आ जाएगी पांच बटे सात से लेकर दो, ठीक है भाई, ए की वैल्यू क्या आ जाएगी पांच बटे सात से लेकर दो। अब उसने यही बोला है कि the set of real values of a, a की वो सारी रियल वैल्यू जिस पर f of g x negative हो वो के वन से के टू है। तो इसका मतलब सर ये वाली चीज हमारी के वन है और ये वाली चीज हमारी के टू है, ठीक है, समझ पा रहे हो? पहले जी एक्स, जी एक्स से एफ एक्स, एफ एक्स से ए, ए से के वन के टू। अब ये कहा है भाई फाइव के वन, यहां पर भी ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाया है माइनस थ्री के टू। तो एक बार बताओ के वन अगर ये है तो फाइव के वन कितना हो जाएगा? फाइव के वन हो जाएगा सर सात, है ना। अरे के वन बराबर सेवन बाय फाइव तो फाइव के वन बराबर सेवन, और के टू सर ये कितना हो जाएगा छह, सात में से छह गया, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर ये वन आ गया, तो ये क्या लिखा हुआ है एच एक्स बराबर वन, ठीक है। इसका क्या करना है, है six distinct solutions, F x बराबर वन के छह डिस्टिंक्ट सॉल्यूशंस है एच एक्स बराबर वन के, where f x is this and h x is, ओ भाई पहले आप यहां तक समझो, यहां तक हमने जी एक्स निकाला, जी एक्स की मदद से एफ एक्स पे गए, एफ एक्स की मदद से ए पे गए। अब वो बोल रहे हैं कि जो हमारा एच एक्स है, एच एक्स बराबर वन के छह सॉल्यूशंस होंगे, पहले से ही बता दिया। मैंने पूछा एफ एक्स क्या है भाई, बोले सर एफ एक्स तो ये रहा। अरे बोला एच एक्स क्या है, तो एच एक्स है सर एन बार एफ एक्स। <laughs> देखो सवाल को मैं ऐसे डिकोड करता हूं, वो बोल रहा है कि एच एक्स बराबर वन, इसके छह सॉल्यूशंस होने चाहिए। मैंने पूछा एच एक्स है कौन, ये तो बताओ। सर एच एक्स है एफ के अंदर एफ के अंदर एफ के अंदर एफ, कितनी बार? एन बार। कितनी बार? एन बार। फिर मैंने बोला एफ कौन है, तो बोले सर एफ है मॉड ऑफ क्या था भाई, mod of x minus two. लो भैया, मतलब सवाल अब ये बन गया, उसने शायद एन की वैल्यू ही पूछी होगी ना, then the value of n, n की वैल्यू बताइए। सवाल भाई साहब अब ये बन गया, बवाल सवाल है, सारे सवाल ही अच्छे हैं ऑब्वियसली सर। अब वो आपसे एन की वैल्यू पूछ रहा है, मतलब इस फंक्शन के अंदर इसी फंक्शन को हम कितनी बार रखें, इस फंक्शन के अंदर हम इसी फंक्शन को कितनी बार रखें, क्योंकि जितनी बार रखोगे वही तो आपको पता करना है। और जैसे ही हम इस फंक्शन को इसके अंदर रखेंगे हमारा एच तैयार होता जाएगा, और उसको बराबर वन रखकर हमें छह सॉल्यूशन लाने हैं। तो हमने एक बार एक काम किया, दो बार रख के देखा। मैंने पूछा what is f of f x, जल्दी से बताइएगा please, what is f of f x, मतलब इस फंक्शन के अंदर एक्स की जगह एफ एक्स ही रखना है। तो सर ये आ जाएगा एक्स की जगह ये वाली चीज माइनस टू का मॉड। ये कहानी वापस वही स्टार्ट हो रही है बेटा। तो इसका क्या ग्राफ आएगा, mod of x minus two का ग्राफ ऐसा होता है, दो से नीचे लेके आएगा अगर हम तो ऐसा हो जाएगा, और फिर मॉड लगाएंगे तो ऐसा हो जाएगा, ठीक है, है ना। तो मतलब mod of x minus two में से एक बार टू घटाया तो एक ट्रायंगल बन गया, आप ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। ये वाली चीज आपको ध्यान रखनी है कि इसमें क्या हुआ, एक ऐसा ट्रायंगल सा बन गया, ठीक है। एक बार इस चीज को बराबर वन के रख के देखो, ये वाली वैल्यू जीरो है और ये वाली वैल्यू टू पर वैल्यू टू आएगी, एक्स की जगह टू रखोगे तो, ठीक है, है ना। अब अगर मैं एच एक्स के बराबर वन बाय लाइन खींच दूं, यहां खींची जाएगी तो एक दो तीन चार, चार ही सॉल्यूशन आ रहे हैं, मतलब मुझे एक ट्रायंगल और बनाना है, ठीक है, मुझे एक ट्रायंगल और बनाना है। तो मैंने क्या किया, f of f of f x की बात की, तो सर ये कैसा बनेगा, ये पूरा का पूरा उठाकर इस x की जगह रख दो, तो x माइनस टू का मॉड माइनस टू का मॉड और माइनस टू का मॉड, है ना। अब इसमें क्या होगा, समझने वाली बात यह है कि यही पूरा प्रोग्राम, यही पूरा प्रोग्राम यूनिट से नीचे आया, फिर इसका अगर हमने मैग्नीट्यूड लिया तो अब ग्राफ ऐसा दिखाई देगा।
ठीक है, ये जो ग्रीन वाला ग्राफ मैंने बनाया है इसकी बात कर रहा हूं, तो इसका ग्राफ ऐसा बन जाएगा। हम्म, हम्म, हम्म। इसका ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा। कितने लूप बनेंगे? अ, दो, है ना, क्योंकि दो, हाँ एक बना था, दो बनेंगे, बिल्कुल सही, तीन मत बना देना, हम्म, क्योंकि x माइनस टू में से एक टू, एक टू घट रहा है, क्योंकि मैंने स्टार्ट किया था mod of x minus two के ग्राफ से। अगर आप मॉड ऑफ x के ग्राफ से स्टार्ट करोगे, फिर माइनस टू, फिर मॉड, फिर माइनस टू, तो मॉड ऑफ x के ग्राफ से मैंने स्टार्ट नहीं किया था, मैंने एक उसमें v ऑलरेडी बना हुआ था, मतलब मैंने यहां से स्टार्ट किया था, ठीक है ना, है ना। चलिए जी, अब बताइए कि अगर तीन बार रखते हैं और इसमें बराबर वन वाली लाइन खींच देते हैं, दैट इज वाई बराबर वन, तब छह सॉल्यूशंस आ रहे हैं, एक दो तीन चार पांच छह। तो सर एफ कितनी बार रखा जाना चाहिए? थ्री टाइम्स। तो एन की वैल्यू कितनी आ गई सर? दैट इज थ्री. तीन बार रखोगे तो f of f of f x बन जाएगा एच एक्स आपका, बराबर वन वाली लाइन के साथ इंटरसेक्शन लोगे तो आपके पास में छह सॉल्यूशंस आ जाएंगे। सवाल जो दिया गया है वो सत्य हो जाएगा। ध्यान से देखिए प्लीज, बढ़िया सवाल है। यही होता है jee advanced की असली अपीयरेंस, कि एक चीज को उठाकर वहां तक पहुंचाया, वहां से उठाकर अगली चीज तक पहुंचाया, अगली चीज से उठाकर अगली चीज तक पहुंचाया, और सारी चीजें कनेक्ट करता गया, और हर एक पे एक छोटा छोटा कॉन्सेप्ट या कैलकुलेशन वो यूज करता गया। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा प्लीज, सवाल अच्छे समझ में आना चाहिए। चलिए भाई, एक थोड़ा आसान टाइप का सवाल कर लेते हैं। देख लो आसान तो <laughs> ठीक है। The maximum value of the function defined by this is alpha, then the integral values of x satisfying this inequality. ठीक है, अल्फा और यहां पर भी ये अल्फा, ये ध्यान रखना। ठीक है, ये क्या है बेटा, ये जो है इधर ये अल्फा ही है। ठीक है, चलिए भैया आ जाइए। तो सर ये हमें बनाना आता है graph, minimum of this, this and this. मैंने कहा हाँ भाई, तीन functions के मिनिमम लगाया उसने, तीन functions के आगे कॉमा करके, एक e की पावर x है और एक स्ट्रेट लाइन है, that is two plus e square minus x, और एक एट है। तो एज वी नो, यह सवाल तो आसान हो गया भाई, और ये सवाल आसान हो गया इसका मतलब ये भी है कि jee advanced में डायरेक्टली और आसान सवाल भी आते हैं बेटा, समझ में आया? जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, और कुछ लोग जानना चाहेंगे अगर, तो एडवांस की जो बाइफर्केशन होती है वो ये होती है थर्टी परसेंट ईजी, ठीक है, हाँ है ना, सेवेंटी परसेंट आप बोल सकते हो या सिक्सटी परसेंट आप बोल सकते हो, साठ और तीस तो नब्बे ही हो गए, ठीक है, हाँ, इसमें आप ये बोल सकते हो सर ट्वेंटी परसेंट डिफिकल्ट मतलब ये रियल डिफिकल्ट आप बोल सकते हो कि हाँ इसमें आपको बहुत जोर लगेगा। Ten to fifteen percent easy, easy मतलब डायरेक्ट जो आपको क्लास में बताया गया है, डायरेक्ट कोई प्रॉपर्टी है, डायरेक्ट कोई फॉर्मूला है, उसका यूज करते हुए आंसर, या बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन के साथ, जैसे कि अभी हम देखने वाले हैं एक सवाल, ठीक है, हाँ है ना। और ये कितना हो गया सर टोटल, टोटल मिलाकर आप चाहो तो इसको 20 से 30% भी ले जा सकते हो, 30% आप डिफिकल्ट बोल सकते हो। कितना हो गया 45। अब बचा हमारे पास में 55%। ये होता है सर मीडियम। मीडियम का मतलब होता है थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा, एक बार सवाल समझ गए उसके बाद में एक्ट करना पड़ेगा और उसका आंसर आ जाएगा। ये जो सवाल है 30% रियल डिफिकल्ट, सर ये एक नया ही सवाल होगा, सवाल नया होगा, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कॉन्सेप्ट नया होगा, एक उसका पूछने का अंदाज ही होगा जिसमें आप बोल सकते हो तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू से या तुम्हारी भाषा में बोले तो जिसकी हवा नहीं लगती वो वाली वेराइटी। तो हमें इस वैरायटी की तरफ तो ध्यान देना ही नहीं सर। ये किसने बोला कि यही सॉल्व करना है? यहां से हमारा 70% कवर हो रहा है, ठीक है, 70% पोर्शन कवर हो रहा है। <laughs> भाई साहब अगर आप इसमें से 30 से 40% सॉल्व कर देते हो तो खेल हो जाएगा। खेल मतलब अंडर 3000 आपकी jee advanced में रैंक आ जाएगी, सिर्फ इस इतने पोर्शन का अगर आप 70% हिस्सा शेयर, अ, सही कर देते हो तो, ठीक है, हाँ है ना। मतलब ये टोटल 70% है, इस 70% का 30 टू 40% कट ऑफ तो यही जाता है ना पूरा का पूरा, खेल हो जाएगा बहुत तगड़ा, ठीक है। तो आप इन चीजों पे फोकस मत करें कि सर डिफिकल्ट डिफिकल्टी करने हैं, डिफिकल्ट अगर आएंगे भी तो इस वैरायटी को तो आपको क्या करना है, इसको तो सर हमें पहले इंस्टेंस पे लीव करना है, बाद में हमारे पास में jee advanced के पेपर में अगर टाइम बचा तो then we will think about this या थिंक अपॉन दिस कि हाँ भाई ये क्या है, पूछते हैं एक बार, सोचते हैं, देखते हैं, बट पहले आपकी ये वैरायटी कवर होनी चाहिए। और अगर आपके अभी भी मन में डाउट ये है कि भाई साहब jee advanced में तो ऐसा कुछ आता ही नहीं, तो फिर तो भाई साहब बहुत गलत है, क्योंकि कुछ लोग jee advanced का मतलब सिर्फ टफ सवाल, jee advanced मतलब सिर्फ टफ सवाल करवा दो, ऐसे सवाल करवा दो मतलब जिसकी कैलकुलेशन 5 पेज तक जाए या जो मतलब हम सोच ही ना पाए, ऐसा नहीं है भाई। तुम्हारे आसपास ही वो थॉट प्रोसेस घूम रहा होगा, बस तुम्हें वहां तक पहुंचना है, ठीक है। जैसे e की पावर x का ग्राफ ये हो गया 2 plus e square minus x, तो y की वैल्यू मतलब x को 0 पुट करने पर 2 प्लस ई स्क्वायर तो ये हो जाएगा, है ना, तो ऐसे जाएगा ये, ठीक है। और y बराबर 8, अच्छा एक और चीज, इसमें x की वैल्यू 2 रखने पर ये ई स्क्वायर आता है, तो यहां पर 2 रखने पर ये e की पावर x वाला आएगा ई स्क्वायर, और ये हो जाएगा सर 2 प्लस ई स्क्वायर, ठीक है। ई स्क्वायर लगभग कितना होता है सेवन पॉइंट, जैसे नाइन पॉइंट समथिंग, तो 8 वाली लाइन यहाँ कहीं आएगी। हाँ ई स्क्वायर की वैल्यू ध्यान से देख लेना भाई, ठीक है। हाँ ये वाली वैल्यू आएगी 8 यहाँ, है ना। हाँ, two point two point seven two होता है ना, तो ये जो है ये नंबर थ्री के करीब है, ई की लगभग वैल्यू टू पॉइंट सेवन टू, तो ये नंबर थ्री के करीब है, तो इसका जो स्क्वायर होगा वो नाइन के करीब आएगा। मतलब इतना करीब भी नहीं होगा कि एट पॉइंट समथिंग आएगा, बट हाँ सेवन पॉइंट समथिंग आता है, सेवन पॉइंट थ्री एट आता है जहां तक मुझे याद है। तो E square is approximately seven point three eight, आप चेक कर लीजिएगा इसको, है ना। तो ई स्क्वायर सेवन पॉइंट थ्री एट, आठ वाली लाइन यहां, और seven point three eight plus two तो नाइन पॉइंट समथिंग वाली लाइन यहां। अब भैया बोल रहे हैं कि मिनिमम मतलब इनमें से सबसे छोटा कौन है, तो मिनिमम सर जो ग्राफ लेफ्ट साइड से मूव करना स्टार्ट करो, राइट साइड की तरफ मूव करते जाओ, जो ग्राफ नीचे लाया करेगा दैट इज द मिनिमम। ठीक है, अब वो बोल रहा है the maximum value of the function, ये जो आपने एफ एक्स बनाया इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो है अल्फा, तो अल्फा बराबर आ गया आपके पास में ई स्क्वायर। ठीक है सर, मिनिमम लिखा हुआ आप मैक्सिमम क्यों निकाल रहे हो? अरे भाई मिनिमम ये फंक्शन डिफाइन करने के लिए लिखा गया है। एक बार ये फंक्शन डिफाइन हो गया, इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, सबसे टॉप मोस्ट चोटी कहां तक है जहां तक ये पहुंची है, so that is E square. अब बताइए भैया क्या चाहिए, the integral values of x satisfying this inequality. अच्छा ई स्क्वायर का आपका या जो अल्फा है इसका आपका ग्रेटेस्ट इंटीजर यूज हो रहा है, तो ऑब्वियसली सर ये हो जाएगा सेवन। उड़ी बाबा हल्को सो सवाल, x into x minus seven upon x square minus seven x plus twelve less than zero. Number of integral values of x satisfying this, इसको कितनी इंटीग्रल वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है, एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह, ओ भाई छः इंटू दो वन, ये चार और तीन। अभी मैं सोचूं इसकी फैक्टराइजेशन कैसे करेंगे, दिल घबरा गया था। आ जाइए भाई, तो ऊपर वाले के रूट आपको दिख रहे हैं जीरो और सेवन है, ठीक है, एक रूट आ रहा है जीरो और सेवन, एक रूट आ रहा है इसका थ्री, इसका फोर। अब एक बात बताओ, भाई साहब को चाहिए नेगेटिव वैल्यू, सभी के कोफिशिएंट्स पॉजिटिव है, लीनियर फैक्टर्स हैं, सबके कोफिशिएंट एक्स में पॉजिटिव हैं, तो positive negative positive negative positive ऐसे चलता जाएगा। भैया पूछ रहे हैं आपसे नेगेटिव वाला पार्ट, तो जिडिन और जिडिन ये, और यहां पर सब जगह क्या आएगा, हॉलो सर्कल, बिकॉज इक्वालिटी लगी नहीं हुई है। ठीक है भाई, इंटीग्रल वैल्यूज कितनी सेटिस्फाई कर रही हैं, तो एक बात बताओ, अगर मैं x का सॉल्यूशन ऐसे लिखता हूं कि जीरो से लेकर तीन यूनियन चार से लेकर सात, तो इसमें x इंटीजर कौन कौन से हैं, और जीरो थ्री फोर सेवन मत बोल देना भगवान के लिए, उन पे ओपन ब्रैकेट लगा हुआ है। ठीक है, तो वन और टू आएगा सर इंटीजर, वन और टू फाइव सिक्स। ठीक है, तो हमारे पास में चार इंटीजर है जो इस इंटरवल के अंदर बैठे हैं। <laughs> वाह भैया वाह, जे तो गजब कर दो।
वन टू फोर और हाँ बिल्कुल सही। अयम्मा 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 ना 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 ना। द ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या पूछ रहे हैं? The number of integral values of x satisfying this, कितनी इंटीग्रल वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है? देखना भाई कुछ गड़बड़ तो नहीं है। जीरो के बाद में वन टू जीरो और थ्री दोनों पर ओपन, फिर वन टू थ्री फोर तो यहां आ गए, फाइव सिक्स सेवन पर ओपन आ गया, तो चार ही तो आ रही है। जेका गोची है भाई, कुछ गड़बड़ कर रहा हूं क्या मैं? हम्म, ठीक है, ये तीन और चार इसका फैक्टर आ गया, इसके फैक्टर अल्फा स्क्वायर की वैल्यू तो ठीक, अरे भैया वो तो चेक कर ले, two point seven two into two point seven two, ये भी ठीक लग रहा है मुझे तो। चार चार और एक पाँच, चौदह उनचास और एक पचास, चौदह पाँच उन्नीस, फिर चार चार और पाँच आठ नौ, सेवन पॉइंट थ्री नाइन, वही बोला था सेवन पॉइंट थ्री एट ऐसा कुछ याद था। ई स्क्वायर की वैल्यू सेवन पॉइंट थ्री एट होगी, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर सेवन हो गया। कहाँ चाहिए भैया इसको, कहाँ चाहिए? जीरो भी नहीं रख सकते। हाँ उसने इक्वालिटी, अगर मान लो मैं इक्वालिटी लगा भी दूं तो, if I put equality over here, if I put equality over here, तो क्या होगा भाई इक्वालिटी के केस में? तो सर जीरो और सेवन पे और इंक्लूड कर सकते हो आप ज्यादा ज्यादा, तो इसमें दो और बढ़ जाएंगे, चार और दो छह हो जाएंगे। तो अगर यही सवाल है तो इसका हम एफ एन एफ बोलेंगे, इसका हम एफ एन एफ बोलेंगे। कितने इंटीजर्स हो गए? चार। अगर यहां पर इक्वालिटी होती, मतलब लेस देन इक्वल टू जीरो होता, तब हम एफ एन एफ बोलते सर छह, ठीक है, तब हम एफ एन एफ क्या बोलते? छह। क्यों? क्योंकि अगर मान लो यहां इक्वालिटी लग जाएगी तो इस पे dark circle, sorry close bracket और इस पे क्लोज ब्रैकेट, न्यूमरेटर के रूट्स को आप इंक्लूड कर सकते हो, तो फिर दो और आ जाते, जीरो और सात भी आ जाता, ठीक है। चलिए इनमें से ऑप्शन अब डिपेंड, अगर यहाँ पे इक्वालिटी है कि नहीं, कोई प्रिंटिंग मिस्टेक होगी हो शायद। अगला सवाल ये रहा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर, फिर से एक मैट्रिक्स मैच मैं लेके आया हूं, जल्दी से देखिएगा प्लीज कैसे इसको सॉल्व किया जा सकता है, दिखने में बहुत ही जोरदार। हाँ, take a pause and answer it boss. चलिए जी स्टार्ट करें।
पहले वाला जो सवाल आपको दिखाई दे रहा है, पहले वाला जो सवाल आपको दिखाई दे रहा है वो सवाल बहुत ही जोरदार है। चलिए जी, ठीक है, हाँ है ना। अबे भाई एक सेकेंड, बस इसमें कलर फिल कर लो, वो क्यों ही नहीं रहा, थोड़ी लिखने की जगह बना रहा हूं बस और कुछ नहीं। चलिए यहां सॉल्व कर लेंगे इसको। पहले वाले सवाल के बारे में सोचो कि आप इसको कैसे कैसे सॉल्व कर सकते हो। यस, इनफ टाइम आपको दे दिया गया है बिकॉज देखो प्रैक्टिस साथ में आपको खुद करनी पड़ेगी भाई, सिंपल सी कहानी है। आपका पहला इंस्टेंस एक बार आपकी कलम चल जानी चाहिए, आपको एक बार सोच लेना चाहिए कि सर ये सोच रहा हूं मैं, ताकि ताकि उस सोच में कुछ दिक्कत हो तो हम उसके बारे में बात कर सकें। देखिए पता चल रहा है sir, fractional part, fractional part की एक इक्वेशन बना रखी है, तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स को हम टी बोलने वाले हैं, ये बात तो सबको समझ में आती है। बट सर सिर्फ फ्रैक्शनल पार्ट नहीं है, कई कई जगह fractional part of minus x भी है। तो मैंने कहा ये घबराने वाली कहां जरूरत है भाई, fractional part of minus x is one minus fractional part of x, है ना। या फिर और अगर हम डिटेलिंग में चलें तो कितने लोगों को ये वाली कहानी पता है कि x प्लस इसकी वैल्यू अगर आप कोई भी एक नॉन इंटीग्रल क्वांटिटी लेते हो, ठीक है, जैसे आपने लिया पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव का fractional part point sorry point two five लिया तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट पॉइंट टू फाइव हो जाएगा और माइनस पॉइंट टू फाइव का फ्रैक्शनल पार्ट हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव, तो ये आंसर आएगा सर वन। और अगर मान लो कोई आप इंटीजर ले लेते हो तो आंसर आता है जीरो, ठीक है। तो यहां से अगर मैं वैल्यू निकालूं, ठीक है, यहां से अगर मैं minus times fractional part of x की वैल्यू निकालूं तो ये आ जाएगा one minus fractional part of x या फिर zero minus fractional part of x. ये तब जब x इंटीजर हो, है ना, और ये तब जब x एक नॉन इंटीजर क्वांटिटी हो। अब खुद सोचो अगर x इंटीजर हुआ तब ये वाली वैल्यू भी क्या हो जाएगी, जीरो, और ये वाली वैल्यू भी क्या हो जाएगी, जीरो। तो क्या x इंटीजर इसका कोई सॉल्यूशन हो सकता है? फटाफट चेक कर लेते हैं। सर ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, माइनस टू बराबर जीरो, नहीं सर नहीं हो सकता। मतलब सर ये वाला केस तो पॉसिबल ही नहीं है। तो यही बचा कि x एक इंटीजर नहीं है। तो जहां जहां पर आपको fractional part of minus x दिख रहा है वहां पर आप one minus fractional part of x लिख सकते हैं। तो मैंने कहा बताना भाई ये इक्वेशन कहां बन गई, है ना। और साथ में मैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स को टी बोल रहा हूं थोड़ी देर के लिए, पुट ताकि बार बार ना लिखना पड़े। सर ये लिखा हुआ है सेवन टी की power four nine t cube और fractional part of minus x जहां दिख रहा है आप वहां पे लिख रहे हो sir one minus fractional part of x, और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स जो है वो टी है, तो ये वन माइनस टी हो गया। सर ये हो जाएगा minus five t square plus nine t into one minus t minus two बराबर जीरो। सर ये लिखा हुआ है सेवन टी की power four plus nine t cube minus nine t की power four minus five t square plus nine t minus nine t square minus two बराबर जीरो। देखते रहना भैया आराम आराम से। सर इसको और इसको अगर हम सेट करें तो ये आएगा माइनस टू टी की power four plus nine t cube आ गया, टी क्यूब वाली और कोई टर्म है नहीं, और नौ और पांच दोनों नेगेटिव है तो फोर्टीन टी स्क्वायर आ जाएगा, प्लस नाइन टी आ गया सर ये वाला, और माइनस टू। चलिए भाई क्या बोलती है पब्लिक, इस सवाल को कैसे सॉल्व किया जाए। अब जहां पर जाकर ये इक्वेशन रुकी है, जहां पर जाकर ये इक्वेशन रुकी है वहीं पर ही मेरी नजरें झुकी हैं। मैंने एक बार ध्यान से देखा, दिस इज द इक्वेशन जिसको हम रेसिप्रोकल इक्वेशन बोलते हैं, जिसमें आगे से और पीछे से कोफिशिएंट सेम दिखाई दे रहे हैं। देखो ध्यान से कि सर लास्ट वाला जो कांस्टेंट टर्म है माइनस टू, सबसे बड़ी पावर का कोफिशिएंट है माइनस टू। फिर आप आ जाइए सर सबसे मतलब इससे छोटी पावर का कोफिशिएंट नाइन प्लस का, और इधर से सेकंड लास्ट टर्म प्लस नाइन। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, रेसिप्रोकल इक्वेशन। इसको हम क्या बोलते हैं, रेसिप्रोकल इक्वेशन। सर इसमें क्या खास बात होती है, मैंने कहा देख खास बात तो ये होती है, इस पूरे को आप, ये जो मिडिल टर्म होती है इसमें जितनी पावर आपको दिखाई दे रही है उससे डिवाइड कर दो पूरी इक्वेशन को आप टी स्क्वायर, ये इनफैक्ट एक काम करते हैं माइनस टी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं, ताकि वो पहली टर्म का अपने को कोफिशिएंट पॉजिटिव देखने की आदत है ना, divide by minus t square. हाँ, इंसान को अच्छी आदतें होनी चाहिए। तो माइनस टी स्क्वायर से अगर मैं डिवाइड करूं तो पहली टर्म आ जाएगी two t square. Minus t square से डिवाइड किया मतलब बेटा हर एक टर्म का साइन भी बदलने जाना है और उसमें से टू टी की जो पावर है वो दो दो कम कर देना। तो अगले वाली टर्म आ जाएगी सर, ये कितनी आ जाएगी माइनस नाइन टी। सर यहां पर minus t square this is fourteen, यहां पर डिवाइड किया sir this is minus nine upon t and this is plus two upon t square. चलिए भाई अब आप इन दोनों को एक साथ ले सकते हैं, that is t square plus one by t square, और इन दोनों को एक साथ रख सकते हैं, that is minus nine t plus one by t and this is plus four. अबे यार ये नहीं करना था, ये ये मेरे साथ ही क्यों होता है। ये यहाँ छप गया सारा का सारा, यहाँ तुम्हें कुछ दिखेगा नहीं। कुछ इसमें कर सकते हैं क्या हम इसको सेंड टू बैक? अब दोबारा करने की मेरी हिम्मत नहीं है भाई, सिंपल सी कहानी है। हाँ, तुम्हें चाहे अच्छा लगे तुम्हें बुरा लगे, हम्म, ठीक है। हाँ, वापस बता देता हूँ क्या। हे प्रभु, हे Jagannath, fractional part of x को भैया बोला है टी और फ्रैक्शनल बच गए। <laughs> कितनी गंदी आदत लगी हुई है ना। फ्रैक्शनल, ये लगता है ये चाहता नहीं आज मैं कुछ। फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स को हमने बोला है t minus fractional part of x को बोला है one minus fractional part of x, और ये हो जाएगा सर वन माइनस टी। इस इक्वेशन को जब हमने सॉल्व किया तो ये बन गई थी रेसिप्रोकल इक्वेशन, रेसिपी बन गई थी, है ना। और जो कि बन गया था sir that is two t square plus one upon t square minus nine, है ना, minus nine that is t plus one by t और प्लस फोर्टीन बराबर जीरो। हम यहां तक पहुंच गए थे, ठीक है। आपको अगर इसके नोट्स बनाने हो तो आप थोड़ा वीडियो को पीछे करके, वो वीडियो में तो सेव हुआ ही है, नोट्स में नहीं सेव हुआ, कोई बात वीडियो पीछे करोगे तो आपको दिख जाएगा, ठीक है। नाउ वी नो कि अगर हम t plus one by T को बोले अल्फा, या अल्फा बोल सकते हैं ना, कहीं यूज तो नहीं हो रहा हम, तो इसका स्क्वायर करेंगे that is t square plus one by t square plus two बराबर सर ये आ जाएगा अल्फा स्क्वायर। तो यहां से इतने पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, वो आ जाएगी अल्फा स्क्वायर माइनस टू। तो चलिए जी, यहां पर हमने क्या लिखा, two into this is alpha square minus two minus nine alpha plus fourteen बराबर zero. This is two alpha square minus nine alpha, minus चार यहां से आएगा प्लस चौदह यहां पर है तो ये हो गया दस। सर दस इंटू दो बीस आ रहा है और सब आना पांच और चार है ना, पांच और चार, तो that is two alpha square minus five alpha minus four alpha plus ten बराबर जीरो। तो टू अल्फा माइनस फाइव, इसमें से अल्फा कॉमन और इसमें से माइनस टू कॉमन, तो यहां बचेगा टू अल्फा माइनस फाइव बराबर जीरो। तो यहां से आपके पास में अल्फा की वैल्यू फाइव बाई टू और टू आ गई, और अल्फा जो है वो है टी प्लस, अल्फा क्या है भाई, हाँ अल्फा है t plus one by t. देख लो भाई, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स है टी और t plus one by T है अल्फा, और अल्फा की जो वैल्यू आई है वो आई है टू और फाइव बाई टू। ऑब्वियसली जब आप इन दोनों को बराबर करोगे यहां से टी की वैल्यू आ जाएगी सिर्फ और सिर्फ वन। हाँ क्वाड्रेटिक बनी ना, t square minus two T, तो ये बनेगा टी माइनस वन का होल स्क्वायर और ये आ जाएगा जीरो, और यहां से आपके पास में टी की वैल्यू आएगी सिर्फ वन। और जब आप इन दोनों को इक्वेट करोगे तो ये बन जाएगा t plus one by T बराबर फाइव बाई टू। तो यहाँ पे एक तो टी की वैल्यू टू दिख रही है और एक आएगी हाफ। सर आप कटाकट इतनी जल्दी भी एडवांस नहीं पढ़ाना था। अरे मैंने कहा भाई ये तो दिख ही रहा है साफ साफ। चलो पूरा देख लेते हैं। This is t square plus one upon T बराबर फाइव बाई टू, ये इधर और ये इधर, तो this is two t square plus two बराबर फाइव टी, और लेफ्ट में लेके जाओगे सर ये हो जाएगा two t square minus five t plus two बराबर जीरो। अब दिख रहा है सबको, minus forty minus t plus two बराबर जीरो, तो टू टी माइनस वन और टी माइनस टू बराबर जीरो। अब ठीक है भाई, अब यहां से टी की वैल्यू ये आ गई। भाई साहब टी है कौन, एक बार बताओ तो सही। सर टी है हमारे पास में फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स की वैल्यू, टी की वैल्यू मतलब वन, टू और हाफ, ये दोनों पॉसिबल है नहीं। फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स जो है वो हाफ के बराबर हो सकता है। तो क्या पूछा है भैया ने, then is fractional part of then two x में भी एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो ऐसे कौन कौन से आपके पास में नंबर्स होते हैं जिनका फ्रैक्शनल पार्ट हाफ आए, तो हाफ। अब इसमें कोई सा भी इंटीजर आप जोड़ते जाओ, नेचुरल नंबर या इंटीजर जोड़ते जाओ घटाते जाओ, वो सारे आ, सारे आपके पास में वो नंबर्स आने लगेंगे जिनका फ्रैक्शनल पार्ट हाफ होता है। तो मैंने वन जोड़ा तो थ्री बाई टू, इसमें टू जोड़ा तो फाइव बाई टू, ऐसे चलता गया। अब टू एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो टू एक्स की वैल्यू वन थ्री फाइव ऐसे करते करते ऑड नंबर्स हैं। भैया पूछ रहा है कि टू एक्स किस किस के बराबर हो सकता है, तो भाई साहब इसमें अब मोर देन वन मैचिंग है, तो थ्री के बराबर भी हो सकता है और फाइव के बराबर भी हो सकता है। सो that is एक आ गया हमारे पास में आर और एक आ गया हमारे पास में टी। ठीक है जी, ये पहला पार्ट हुआ है। आ जाइए दूसरा पार्ट। जैसे कि मैं ये वाले की बात कर रहा था, अगर यही इसके ओरिजिनल सॉल्यूशन है, मतलब इसके ऑप्शंस ये दे रखे हैं, समझ में आया, तो यही हमारा आंसर हो गया ऑप्शन ए। कैसे सर? <laughs> मैंने कहा एक बार बता, मैंने सिर्फ ए सॉल्व किया, मैंने सिर्फ ए सॉल्व किया और ए ही अकेले ऐसा है जिसमें आर और टी मैच हो रहे हैं और ए मैंने अच्छे से सॉल्व कर लिया है। तो मतलब सर मैट्रिक्स मैच हमारा आंसर ऐसे बचा सकते हैं, टाइम हमारा ऐसे बचा सकते हैं। बट फटाफट for the sake of completion हम सारे पार्ट देख लेते हैं। Two y square plus two x y minus five x has non negative integral solutions in x and y, then y may be equals to, मतलब इसके जो सॉल्यूशंस होंगे वो नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस होंगे। नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन का मतलब है कि x और y दोनों जीरो या जीरो से बड़े हैं और x और y दोनों ही इंटीजर हैं। ठीक है, नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस की बात हो रही है। ठीक है भाई, तो किसी वेरिएबल को अकेला किया जा सकता है? हाँ सर, दिख रहा है साफ साफ। मैं बी पार्ट का सॉल्यूशन बता रहा हूं कि टू वाई स्क्वायर, ये एक्स वाली टर्म्स इधर ले आओ, तो five x minus two x y, समझने वाली बात है, एक्स को कॉमन लिया, this is five minus two y बराबर टू वाई स्क्वायर। अब जो बात उसने बोली है उसी के साथ हम खेल रहे हैं। एक तो एक्स और वाई इंटीजर होने चाहिए, दूसरे नॉन नेगेटिव होने चाहिए। नॉन नेगेटिव का मतलब ऐसे नंबर जो नेगेटिव ना हो, तो नेगेटिव ना हो तो क्या बचे, या तो पॉजिटिव या जीरो। ठीक है भाई, आ जाइए। तो नॉन नेगेटिव सर यहां से x की वैल्यू अगर आप निकालोगे ना तो वो आ जाएगी two y square upon five minus two y. अब x जो है वो जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो लो भैया, तो ये वाली चीज x के बराबर है, है ना। तो यहां से हमें क्या समझ में आया, नीचे से एक नेगेटिव साइन लेकर पूरी इनइक्वालिटी में मल्टीप्लाई कर दूं तो that is two y square, this is two y minus five less than equal to zero. ठीक है, ऊपर वाले का तो रूट कुछ फर्क पड़ेगा नहीं क्योंकि ये वाली चीज वैसे ही पॉजिटिव है। X zero y zero satisfy कर रहे हैं क्या? हाँ जी बिल्कुल कर रहे हैं। ठीक है, मतलब इसमें सिर्फ y बराबर जीरो या कुछ भी हो उसको डिवाइड कर दो, जीरो वाला पार्ट डिवीजन में नहीं लेके आ रहे हैं। या फिर एक काम करो, ज्यादा लोड मत लो, लो भाई यहां पर नंबर लाइन बना लो, एक रूट आएगा आपका फाइव बाई टू डिनोमिनेटर का और न्यूमरेटर का रूट आएगा जीरो। इधर रखोगे सर ये आएगा पॉजिटिव, यहां आएगा नेगेटिव, फिर नेगेटिव और ये वाली खेल चलता जाएगा। आपसे पूछा है less than equal to zero, तो इक्वल्स टू जीरो में सर यहां तो हॉलो सर्कल आएगा क्योंकि फाइव बाई टू डिनोमिनेटर का रूट है, बट हाँ यहां पर चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट उसने बोला है एक्स और वाई दोनों ही नॉन नेगेटिव है, तो सर इनइक्वालिटी के सॉल्यूशन के बेसिस पे तो आप लेफ्ट में जा सकते हो कितना भी, बट ये जो कंडीशन उसने दे रखी है उसके हिसाब से आपको यहीं रुक जाना चाहिए, है ना। तो यहां से हमें निकल के आया कि y की वैल्यू जो है वो क्लोज ब्रैकेट जीरो से लेकर फाइव बाई टू है। मैंने पूछा इंटीजर कौन कौन से इसमें, जीरो, वन और टू, क्योंकि ये तो दो पॉइंट पांच लिखा हुआ है। ठीक है भाई, स्टार्ट कर देते हैं फटाफट। अगर मान लो इसी इक्वेशन में मैं आपसे बोलूं कि y बराबर जीरो है, तो यहां से ये दोनों टर्म्स गायब हो जाएंगी, x बराबर भी जीरो आ जाएगा।
ठीक है सर, आप y zero one two tick कर दो, क्या दिक्कत है? मैंने कहा देख भाई x इंटीजर भी होना चाहिए, x y की वही वैल्यूज अलाउड होंगी जिसपे x इंटीजर होगा और x की वही वैल्यूज अलाउड होगी जिसपे y इंटीजर होगा, क्योंकि दोनों इसमें इंटीजर होने चाहिए। भाई साहब कितने मच्छर हैं यहाँ, ऐसे सू नाक के नीचे से, बोले बढ़िया गुरु। ठीक है, तो y जीरो पर x जीरो होगा। ठीक है, ये चलो चलेगा दूर पूरा सेट। अगर मैं y की वैल्यू वन रखूं तो y की वैल्यू वन रखने पे जरा देखना क्या बन गया, two plus two x minus three x बराबर जीरो, सॉरी फाइव एक्स। तो यहां से माइनस थ्री एक्स, एक्स की वैल्यू आ रही है बेटा टू बटे थ्री, तो ये वाला नहीं चलेगा, मतलब y बराबर वन भी नहीं चलेगा। अब y बराबर टू और चेक कर लेते हैं भैया, चार इंटू दो आठ प्लस चार एक्स माइनस पांच एक्स, एक्स बराबर आ गया सर आठ, ये चलेगा। तो मतलब जीरो और one is the only possibility. तो जीरो एंड वन, वन तो ऑप्शन में नहीं है भाई, बिल्कुल सही। तो पहले वाले का जवाब आपने बोला था आर टी और दूसरे वाले का आंसर आ रहा है सर पी। तीसरे वाला क्या है, यहां से यहां एक फंक्शन डिफाइन किया है, बहुत बढ़िया, देख लीजिए इसको भी। The number of one one functions from A to B such that f of i minus i is greater than equals to two for all i। बहुत बढ़िया, आ जाओ भाई यहीं कर दें इसको। तो वो बोल रहा है इसका सॉल्यूशन देखना भाई, ठीक है, कि f of i is greater than equals to, इस माइनस आई को इधर लेके जाऊंगा तो ये टू प्लस आई हो जाएगा, और फंक्शन आपको डिफाइन करना है कहां से कहां तक, वन थ्री फाइव सेवन ए, ये आपका ए है, वन थ्री फाइव सेवन से टू फोर सिक्स एट में आपको फंक्शन डिफाइन करना है। और वो बोल रहा है कि जो भी आप इनपुट दोगे, जैसे आई का मतलब है यहां पर input for all i belongs to set A, set A मतलब डोमेन वाला सेट जो आप अंदर इसमें वैल्यू इनपुट देने वाले हो, एक्स की वैल्यूज आप बोल सकते हो। तो जो भी आप इनपुट दोगे उसमें अगर दो जोड़े, ठीक है, जैसे मान लो आपने इनपुट दिया वन, जैसे आप यहां से साफ साफ देख सकते हो कि एफ ऑफ वन जो है वो थ्री या थ्री से बड़ा होना चाहिए, क्योंकि एक हमारी इनपुट वन है, थ्री है, फाइव है, सेवन है। एफ ऑफ थ्री जो है वो कितना होना चाहिए, फाइव या फाइव से बड़ा, और एफ, एफ ऑफ फाइव जो है वो सेवन या सेवन से बड़ा, और एफ ऑफ सेवन जो है वो नाइन या नाइन से बड़ा, ठीक है। एंड एफ ऑफ सेवन नाइन या नाइन से बड़ा, <laughs> भांग खा रखी है इसने, ये कैसी कंडीशन है देखना, ये पूरा फंक्शन ये इधर लेके गया, f of i is greater than equal to two plus i, बिल्कुल सही। अरे वाह, This is not possible. <laughs> मतलब नंबर ऑफ फंक्शन आप डायरेक्टली बोल सकते हो जीरो आएंगे, ठीक है। वापस इसको भी पी से मैच करवा दो। सर ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो कंडीशन बोल रहा है उसमें फंक्शन बनाना है तो ऑब्वियसली मुझे सेवन को मैप करना पड़ेगा, सेवन पे कोई ना कोई तो वैल्यू निकालनी पड़ेगी। और सेवन के लिए जो कंडीशन दे रखी है एक बार ध्यान से देखो, वो बोल रहा है कि नौ या नौ से बड़ी। भाई साहब इस तरफ नौ पे वैल्यू ही नहीं है, नौ मतलब नौ वाला तो एलिमेंट ही नहीं है, उससे बड़ा तो छोड़ो, तो सेवन बेचारा रह जाएगा कुंवारा, इसकी वैल्यू किसी से मैप नहीं हो पाएगी, कुंवारा रह गया तो बस फिर समझे कि नहीं समझे, ये फंक्शन ही नहीं बना, क्योंकि इस सेट में कोई भी कुंवारा नहीं रहना चाहिए, ठीक है, मतलब कोई भी अनमैप्ड नहीं रहना चाहिए, ठीक है। कहीं कुछ लोग सोचें बोले सर ये कुंवारा और शादीशुदा वाली बात तो हमें नहीं बताई। हाँ भाई भाई, just a way of representing things. तुम्हें क्या लगता है इस बार फिर से क्या मैं इस पे लिख पाऊंगा? आ जाइए प्लीज, लास्ट पार्ट, ठीक है, आया ना, this is the last part, option D. बढ़िया दिखने में बढ़िया लग रहा है, हाँ जी आ जाइए। एक फंक्शन है f x, x plus sine x के बराबर है जीरो से लेकर पाई में। एक्स प्लस साइन एक्स का ग्राफ हमेशा इंक्रीजिंग होता है, बिकॉज जब हम वन वन फंक्शन और many one function onto into पढ़ते हैं तब इसका एग्जाम्पल बहुत अच्छे से लिया जाता है, क्योंकि इसका डेरिवेटिव आएगा one plus cos x, derivative हमेशा पॉजिटिव आएगा और कभी कभी जीरो होगा, तो डेरिवेटिव का साइन चेंज हो नहीं लिया, हो नहीं रहा, इसलिए ये फंक्शन हमेशा इंक्रीजिंग आ रहा है, इंक्रीजिंग है इसलिए वन वन आ रहा है। सर आप सवाल तो पढ़ लो, आपने ज्ञान इसके बारे में सारा का सारा पेल दिया। मैं कह रुक जा भाई, जीरो से पाई तक ये, और पाई पर वैल्यू जीरो, और पाई से लेकर इंफिनिटी तक प्रोग्राम ये है। Then the value of x for which f x और एफ इनवर्स ऑफ एक्स बराबर हो। ग्राफिकल आइडिया बहुत बढ़िया। सारा खेल जीरो से आगे का हो रहा है सर। हाँ, ये लाइन है y बराबर x वाली। अभी मैं ग्राफ बना रहा हूं एफ एक्स का, सुनते जाना, ठीक है, हाँ है ना। जीरो से लेकर पाई तक ग्राफ बनेगा ऐसा, x प्लस साइन एक्स का ग्राफ ऐसा ही होता है, बढ़ता हुआ और बढ़ता जाएगा। जीरो पे वैल्यू आप देख सकते हो, वैसे तो ओपन लगा है तो हॉलो सर्कल आएगा, जीरो पे वैल्यू जीरो होती है और पाई पर वैल्यू भी पाई होती है, बट यहां पे हॉलो सर्कल लगा है। पाई पर वो बोल रहा है वैल्यू आएगी जीरो, मतलब पाई पर वैल्यू यहां आ रही है, ठीक है, हाँ है ना। ये y बराबर x वाला लाइन के अबाउट ऐसे ऐसे, मतलब इसका पूरे का ग्राफ देखोगे ना, x प्लस साइन एक्स का ग्राफ, अगर आप x प्लस साइन एक्स का ग्राफ देखना चाहते हो तो ये y बराबर x लाइन के अबाउट सांप सीढ़ी खेलता है। ये वाली आपकी y बराबर x लाइन होगी। अब इसका जो ग्राफ चलता है वो ऐसे चलता है, ऐसे चलता जाएगा, ठीक है, डीएनए लाइक स्ट्रक्चर। उसका इतना पोर्शन आपसे चेक करवा लिया है, वो यहाँ रखवा लिया। अब सर ये क्या प्रोग्राम है, पाई प्लस वन से लेकर इंफिनिटी तक। मेरे को ये तो साफ साफ दिखाई दे रहा है इसकी जो स्ट्रक्चर है ना, क्योंकि मुझे ग्राफिकल आइडिया ले रहा है, मैं एग्जैक्ट ग्राफ नहीं बना रहा हूं। तो ये लिखा हुआ है constant minus one upon something का स्क्वायर या वन प्लस एक्स स्क्वायर टाइप की चीज, ये ऐसा कुछ ग्राफ बनेगा इसका, ठीक है भाई। पहले तो एक बार बताओ, इसकी एक्स को अगर इंफिनिटी लेके जाऊं तो इसकी वैल्यू जाएगी कहां सर? ये वैल्यू तो हो जाएगी जीरो, ये वैल्यू हो जाएगी पाई प्लस वन। इंफिनिटी ले जाने पर ही देखना जरा, पाई प्लस वन के बीच में ही ग्राफ सिमट जाएगा। देखो ध्यान से समझाने की कोशिश करता हूं मैं क्या बता रहा हूं कि जैसे जैसे मैं इस ब्रांच में x को करूंगा इंफिनिटी अप्रोच, तो जो आपका fx है वो करेगा सर वन को अप्रोच, सॉरी वन को नहीं, पाई प्लस वन को अप्रोच, क्योंकि आप x को इंफिनिटी लेके जाओगे सर ये वाली टर्म तो जीरो होगी, क्योंकि वन अपॉन डिनोमिनेटर इसका जीरो हो रहा है, तो यहाँ क्या बचा pi plus one, pi plus one बचा तो सर ये लो, वही तो बोल रहा हूं कि पाई अगर यहीं पर आ गया तो पाई प्लस वन ऊपर, और पाई से पाई पर वैल्यू कितनी आ रही है, मान लो इसके बाद में जस्ट राइट में ग्राफ इसका स्टार्ट होगा, पाई पर वैल्यू आएगी सर ये zero, one upon one one, one one cancel, तो ये ग्राफ यहां से स्टार्ट होकर ऐसा कुछ जाने वाला है भाई। हम्म, ठीक है, ठीक है, हम्म। क्योंकि ये स्टार्ट तो इसी से ही हो रहा है। कैसे पता सर आपको? पाई पर वैल्यू जो है इसकी, देखो अगर पाई पर यहां पे डार्क सर्कल लगा होता तो यहां पर वैल्यू इस पूरे की पाई आती, तो मतलब ये स्टार्ट यहीं से होता। अब तो उसने क्या किया, जबरदस्ती बीच में एक हॉलो सर्कल मतलब एक डिसकंटिन्यूटी प्रोड्यूस कर दी, तो ये हॉलो सर्कल की वैल्यू नीचे आ गई, ठीक है। अब भैया क्या पूछ रहे हैं, तो this is the graph of f x. एक एक रंग से बना दूं क्या, ये वाला ग्राफ हो गया हमारा एफ एक्स का। Using the property that we know कि भाई साहब एफ एक्स का ग्राफ और एफ इनवर्स का ग्राफ एक लाइन के अबाउट सिमेट्रिकल होते हैं, वही वाली प्रॉपर्टी यूज करते हुए मैं एफ इनवर्स का ग्राफ भी खींच दे रहा हूं। एफ इनवर्स ऑफ एक्स का ग्राफ ऐसा कुछ आएगा, ठीक है, ठीक है, कैकड़े टाइप की सिचुएशन बन गई, केकड़ा बन गया। अब वो बोल रहे हैं ये दोनों इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताओ, दोनों तो कहीं काट ही नहीं रहे, तो इसका सॉल्यूशन क्या आ गया sir? This is no solution. No solution मतलब वैल्यू, इसका भी वैल्यू पी। अरे भाई एक सेकंड, वो जो ए वाला हमने चेक किया था R T P Q P P, एक सेकंड, इसका आंसर बी वाले का आ रहा है, इसका पी क्यू।
पहले वाले का तो आर टी आ रहा है, इसका भी पी, इसका भी पी आ रहा है, बीच वाले का वो बोल रहा है P Q, then the value of y may be two. Y two भी हो सकता है क्या? एक सेकेंड, हाँ हो सकता है यार, ये क्यों नहीं रखा? ये यहाँ पे जीरो और यहाँ पे टू भी है, दोनों पे टिक लगाया है, तो जीरो और टू। ओहो देखो ये वाली मिस्टेक भी आपको नहीं करनी है कि आपने सॉल्यूशन पूरा सॉल्व करके रख लिया अपने पास में, बट उसको आंसर में टिक नहीं किया, उसको भरना भूल गए, उसको गलत भूल गए, तो ऐसी मिस्टेक भी मैं आपको करके दिखा रहा हूं ऑन स्क्रीन कि कहीं गड़बड़ ना हो जाए तुमसे। <laughs> सर रहने दो, रहने दो, ये सारी मिस्टेकें हम जानते हैं। मैं कहा अच्छा आजा भाई, अगला सवाल। ठीक है, f जो है वो जीरो से लेकर इंफिनिटी इसकी डोमेन है, और एफ एक्स जो है वो फंक्शन ऐसे डिफाइन किया गया है। ये वाले जो भैया बक्से लगा रहे हैं that is greatest integer function है। एन एक नेचुरल नंबर है, find f of three for n बराबर टेन। अगर एन की वैल्यू टेन है तो आप एफ ऑफ थ्री बताइए प्लीज। है ना, शुरू हो जाइए। अब सर हमने इस सवाल पे एक थॉट दे लिया, बीच में मैं जो यहाँ पे थोड़ा सा साइड में होने की कोशिश करता हूँ, इसका मतलब कि मैं आपको स्क्रीन पे एक जगह दे रहा हूं कि भाई साहब आप वीडियो पॉज कर लो, पूरे सवाल के साथ आप अपना एक टाइम स्पेंड कर लीजिए प्लीज, दैट इज इंपॉर्टेंट। अब यहां पर देखने वाली बात यह है, जैसे कि ये सारे एक सेम स्ट्रक्चर के हैं, यहाँ पे आप n की जगह वन पुट कर दो ये बन जाएगा, n की जगह टू पुट कर दो ये बन जाएगा, थ्री पुट कर दो ये बन जाएगा। इस प्रोग्राम को उठा लाओ, क्योंकि जो लिखा हुआ है उसके बारे में चर्चा तो करना पड़ेगा। और जब जब ग्रेटेस्ट इंटीजर आ जाता है तो हम अंदर वाले के बारे में सोचते हैं कि भाई साहब ये कहां से कहां तक जा रहा है, इसका एक बार चेक करें कि उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर बनेगा क्या। तो मैं इसको उठा लाया और इसको उठाते ही ये सवाल खत्म हो जाएगा बस। डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है n x square plus one, सिर्फ इस अंदर वाले पार्ट को देखने के लिए बोल रहा हूं, ग्रेटेस्ट इंटीजर बाद में लगा लेंगे। एक्स स्क्वायर, इन दोनों टर्म में से आप एक काम करो एन कॉमन ले लो, तो ये बचेगा n x square plus one. कौन सी दोनों टर्म, पहली और आखिरी, और यहां बच गया सर आपके पास में एक्स। स्प्लिट द डिनोमिनेटर, तो ये लिखा हुआ है n x square plus one और ये भी लिखा हुआ है बेटा n x square plus one. उड़ी बाबा सिचुएशन सर, ये आ गया n plus n x square plus one, ये इसके बराबर लिखा हुआ है और इस पे लगा हुआ था ग्रेटेस्ट इंटीजर। ठीक है, अब आपको एक चीज दे, दे रखी है उसने कि सर जो x है, these are the values of x, मतलब आपको एक बात तो समझ में आ गई, x एक पॉजिटिव रियल नंबर है, मतलब x जो भी होगा वो हमेशा पॉजिटिव ही होगा, वो दे रखा है, और n एक नेचुरल नंबर है। तो मुझे आराम से सोच के बताओ कि अगर मैं x upon n x square plus one की बात करूं तो क्या ये क्वांटिटी जीरो और वन के बीच में घूमेगी क्या हमेशा?
है ना। क्या ये क्वांटिटी जीरो और वन के बीच में घूमेगी? सर ये कैसे पता? चाहो तो आप वैसे चेक कर सकते हो, पर ना इसको एक जो लॉजिकल वे है चेक करने का वो ये है कि x आपका पॉजिटिव है, ध्यान सुनना, तो पॉजिटिव है तो ये कभी नेगेटिव तो हो नहीं सकता, और डिनोमिनेटर बड़ा है भाई हमेशा, डिनोमिनेटर हमेशा न्यूमरेटर से बड़ा है, तो मतलब ये डिनोमिनेटर कैसे बढ़ा सर? अरे भाई एक्स स्क्वायर को एन से मल्टीप्लाई किया। अब कुछ लोग ये बोलेंगे सर एक्स और एक्स स्क्वायर में तो एक्स स्क्वायर छोटा होता है जब एक्स की वैल्यू वन से छोटी हो, तो मैंने कहा वो बात मैं तेरी मानता हूं, बट मैंने एक्स स्क्वायर करने के बाद में एक प्लस वन दे दिया, है ना। मान लो आप हाफ रखते हो तो हाफ का स्क्वायर हो गया वन बाय फोर, अब ये तो हाफ ही रहा, one by four plus one चली गई कहानी, और साथ में नेचुरल नंबर तो आप वन पुट करोगे सबसे छोटा, समझ गए। तो डिनोमिनेटर जो है वो न्यूमरेटर से बड़ा है और इस पूरे की वैल्यू जो है वो वन से छोटी होगी और पॉजिटिव भी है। पॉजिटिव कैसे ये बता रखा है, डिनोमिनेटर जब न्यूमरेटर से छोटा हो तो वैल्यू पॉजिटिव आती है और न्यूमरेटर जब डिनोमिनेटर से छोटा हो तो वैल्यू नेगेटिव आती है। मुझे मत मैथ सिखा तू बिग बॉस, ऐसी बिग बॉस तो वगैरह मैं देखता नहीं हूं, बट इत्तेफाकन मेरा वही एपिसोड देखने का मतलब बोल सकते हो आप कि सुनहरा मौका निकला मेरा, जिसमें वो दीदी जो है वो <laughs> गणित की बात कर रही थी। भाई साहब वैसे तो जो अपना आसपास का जो सिनेरियो होता है उससे भी हमें समझ में आता है कि हमें इतना अपने पास टाइम भी नहीं है फालतू का कि हम बिग बॉस देखें, और बट वो बात सुन के तो एकदम बोले, मैं कहा अब तो बिल्कुल नहीं देखो ये क्या चल रहा है भाई। डिनोमिनेटर अगर बड़ा हो जाए और न्यूमरेटर छोटा हो तो वैल्यू नेगेटिव आ जाती है। कोई बात नहीं, एक बार इंसान क्या भावनाओं में बैठ के बोलते हैं ना, गुस्से में आप क्या बोल रहे हो एक बार आपको खुद नहीं पता होता। चलिए छोड़िए, ऐसे याद आ गया मुझे, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर कर रहा था ना, तो ये पूरा पॉजिटिव और जीरो और वन के बीच में खेल खत्म। मतलब सर इसकी वैल्यू जो है this is zero point something plus n, उड़ी बाबा <laughs> इस पूरे की ग्रेटेस्ट इंटीजर तो एन हो गया, क्योंकि एन एक नेचुरल नंबर है, वन रख दो तो वन पॉइंट समथिंग आएगा, टू रख दो तो टू पॉइंट समथिंग आएगा, थ्री रख दो तो थ्री पॉइंट समथिंग आएगा। उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर तो वही बनेगा ना जो नंबर आप रख रहे हो। बिल्कुल सही, सत्य वचन। एफ एक्स क्या था बोलो अमिताभ बच्चन, बता भाई एफ एक्स क्या बन गया। सवाल ये डिफिकल्ट है, वो अलग बात है कि मैं समझा बहुत अच्छे से रहा हूं, समझ में आया, ताकि तुम्हें डिफिकल्टी इसकी महसूस नहीं हो रही। सेम इस प्रकार की सीरीज इस बार आ, ये सवाल किससे इंस्पायर्ड है, आ, वो जो आर बाई एन वाले सवाल होते हैं डेफिनेट इंटीग्रल में।
<coughs> इसी प्रकार की सीरीज दी थी jee advanced 2022 में, आर बाई एन का एक सवाल बन रहा था, यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा दिया। तो पहले वाले में क्या बनेगा सर? पहले वाले में ऑब्वियसली एन की वैल्यू वन थी तो पहले वाला वन बन जाएगा, दूसरे वाले में एन की वैल्यू टू थी तो दूसरे वाला टू बन जाएगा, तीसरे वाले में एन की वैल्यू थ्री तो थ्री बन जाएगा, और लास्ट वाले में एन की वैल्यू एन थी तो ये एन बन जाएगा। तो मतलब सर हमारा जो फंक्शन है वो कांस्टेंट फंक्शन है सर। कौन है भाई? कांस्टेंट फंक्शन। ये भाई साहब इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स है, ठीक है। अब बोल रहा है एफ ऑफ थ्री बताओ जब एन टेन होगा। पहले तो एक बार बताओ, तो जब आपने एन की वैल्यू टेन ली तो दस इंटू ग्यारह बटे दो, तो ये आ गया पचपन। तो x की वैल्यू थ्री, ये सर ये भी पचपन आएगा, क्योंकि इस तरफ x तो डिपेंड कर ही नहीं ना, x का तो हमने रोल ही खत्म कर दिया। देखो हाँ, इस पूरे पे ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाया तो जवाब क्या आया? एन आया, ठीक है। तो 55 is our F N F, ठीक है भाई। I hope आपने ये सवाल देख लिया होगा। और ये सवाल जो है वो jee advanced 2018 पेपर टू का सवाल है। जो डोमेन और रेंज वाली जो हल्की हल्की चीजें हम देखते हैं बस उसी पे बेस्ड सवाल है, ठीक है। मतलब डोमेन रेंज का एक बढ़िया सवाल है, बट हम पूछने का जो तरीका है that is very unique. आप ध्यान से देखें, वो बोल रहा है कि इवन एक सेट है, इवन में वो सारे नंबर एक्स के लेने हैं जो रियल नंबर हो, वन के बराबर हो नहीं सकते, जिसपे ये वाला पार्ट पॉजिटिव हो। तो x upon x minus one, फटाफट ये देख लेते हैं। X upon x minus one ये जीरो से बड़ा कब होता है sir? Zero one, positive negative positive. तो मतलब आप बोल सकते हो कि ये जो इवन आपके पास में निकल के आ रहा है सर, ये आ रहा है x belonging to minus infinity से लेकर जीरो, जहां पर ये पूरा पार्ट पॉजिटिव हो, यूनियन वन से लेकर infinity. This is our E one, ठीक है जी। ई टू कौन सी वैल्यूज है? एक्स जो ई वन से बिलोंग करेंगे, मतलब ये वाले एक्स यहां आएंगे और जिस पर ये वाली चीज पूरी की पूरी एक रियल नंबर होगी। तो बेसिकली ई टू का यहां पर ज्यादा रोल है नहीं इस सेट का। रीजन is <clears throat> वो बोल रहा है कि वो जो इवन है ना जिसपे अंदर वाली चीज पॉजिटिव हो तो उसको यहां रखना है, तो वो तो हम वैसे ही जानते हैं। क्यों? क्योंकि लॉग में जो अंदर वाली चीज है उसको पॉजिटिव बनाना पड़ेगा ना, तभी जाकर ये पूरा रियल नंबर आएगा। ये रियल नंबर आने का मतलब कि ये डिफाइंड हो, डिफाइंड का मतलब ये अंदर वाली चीज पॉजिटिव हो। तो ये बोल रहा है कि वो इवन वाले सारे एक्स इसमें रखे जाएंगे, बिल्कुल सही बोल रहा है सर। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, sine inverse of x, assume अपनी प्रिंसिपल रेंज बता रखी है। एक फंक्शन डिफाइन किया इवन से लेकर r, be a function by this. तो मतलब जो हमारा एफ है वो ये है, एफ जो है वो क्या है, वो ये वाला है, ठीक है। और जी जो हमारा फंक्शन है वो ई टू से लेकर आर है और जी फंक्शन ये है। अब डोमेन और रेंज की कहानी चल रही है भाई।
ठीक है, डोमेन और रेंज की कहानी चल रही है, दोनों की रेंज बताओ, दोनों की डोमेन बताओ। ठीक है, कंटेन्स वाला वर्ड भी लगाया गया है। ठीक है, कंटेन्स का मतलब कि रेंज में कौन कौन से ब्रैकेट या कौन कौन से इंटरवल आ रहे हैं, उसका कोई सबसेट भी आप बता सकते हो। पहले देखो बताओ, अगर मैं इसकी डोमेन लिखने जाऊं तो ई वन ही इसकी डोमेन हो जाएगी क्या? तो माइनस इन्फिनिटी से जीरो यूनियन वन से लेकर इन्फिनिटी। देखो ना भाई, अगर मैं बात करूं कि माइनस इसकी जो डोमेन है, डोमेन यही तो लिखोगे, माइनस इंफिनिटी से जीरो यूनियन कहां से कहां तक, वन से लेकर इंफिनिटी। अब मैं जब ऑप्शंस की तरफ देखता हूं तो मुझे एग्जैक्ट ये वाला ऑप्शन कोई भी नहीं दिख रहा। मैंने एफ की डोमेन निकाली है, आगे आपको शब्द दिखाई दे रहा है कंटेन्स, इनमें से कौन सा इसका सबसेट है वो भी बता दो। तो सर जीरो से वन ये तो नहीं है, माइनस हाफ से लेकर हाफ बीच में जीरो आ गया सर, ये भी नहीं है, माइनस इन्फिनिटी जीरो ये भी नहीं है सर, माइनस इन्फिनिटी से e upon e minus one positive number है पूरा का पूरा, ये भी नहीं है। वन बाई टू से लेकर नहीं सर, ये इसमें कुछ एक्स्ट्रा एरिया आ गया, ये वाला है सर बिल्कुल, one upon one minus e, one minus e का मतलब है सर ये पूरा नेगेटिव लिखा हुआ है और ई अपॉन पॉजिटिव, ये वन से बड़ा भी है, e upon e minus one is greater than one, बिल्कुल सही, तो e is greater than e minus one, बिल्कुल सही, ये वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ये इसका सबसेट है जी, ये पूरा पार्ट इसके अंदर लाई करता है, बाकी कोई भी पार्ट इसके अंदर पूरा पूरा लाई नहीं कर रहा। तो पहले वाले का इसका आंसर, सॉरी आर का आंसर हम बोलेंगे कितना, वन। कंटेन्स का मतलब समझ में आ गया कि डोमेन इनमें से कौन से इंटरवल को पूरा पूरा कंटेन करती है, जीरो से वन, बाकी सब किसी को नहीं करती। ठीक है, और डोमेन ऑफ जी, जी की डोमेन के लिए आप क्या करोगे भाई, साइन इनवर्स के अंदर देखो दो पार्ट लगेंगे इसमें, तो जी एक्स जो है वो आपका है साइन इनवर्स ऑफ, हल्का सा सवाल है मतलब थोड़ा सा कैलकुलेटिव है और तो कुछ नहीं, साइन इनवर्स के अंदर L N of x upon x minus one. ठीक है, अब सर ऑब्वियसली पहले तो लॉग को डिफाइन करने के लिए हम x upon x minus one को पॉजिटिव बोलेंगे, इंटरसेक्शन विद साइन इनवर्स कब डिफाइंड होता है, जब अंदर वाली चीज L N of x upon x minus one ये वन और माइनस वन के बीच में हो। ठीक है, ये हमारे पास में वैसे तो दिखने में दो परंतु तीन इनइक्वालिटी बन गई। ठीक है, तीन इनइक्वालिटी कौन सी सर, पहले आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा x upon x minus one, e को इधर भेजोगे less than equal to e। इसका दूसरा पार्ट जब आप सॉल्व करोगे, इसको e को इधर भेजा तो e की power minus one is x upon x minus one, आया ना। अब यहां से फटाफट सॉल्व कर लो, इसका आंसर हम ऑलरेडी जानते हैं, x belonging to minus infinity से जीरो यूनियन वन से लेकर इंफिनिटी। अब सर ये वाला एक पार्ट हो गया, ये वाला एक पार्ट हो गया और ये वाला एक पार्ट हो गया। सर हम इसका आंसर निकाल सकते हैं, मेरे ख्याल से कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। इन तीनों को सॉल्व कीजिए और टेक इंटरसेक्शन, ठीक है, तीनों का इंटरसेक्शन लीजिए। This is do it by yourself situation, मतलब इसमें कुछ लग नहीं रहा मुझे बताने वाला, ठीक है। इसका जो भी आंसर आएगा वो आप खुद से बताएंगे। Range of G contains and range of F, F की रेंज बतानी है आपको। तो भाई साहब एक बात बताओ, जो आपका एफ एक्स है वो क्या है, L N of x upon x minus one, है ना। और आपने अभी भी बताया कि जो x upon x minus one है वो कैसा है, पूरा का पूरा पॉजिटिव है, पॉजिटिव है ना। तो इसकी रेंज आप बोल दोगे sir infinity minus infinity, but कभी भी ये पूरी की पूरी क्वांटिटी वन के बराबर नहीं हो सकती, दिख रहा है ना, वन के बराबर ये कभी नहीं होगी। एक सोचने का तरीका तो ये है डायरेक्ट। अब डायरेक्ट में कुछ लोग परेशान हो जाते हैं, ठीक है। मतलब मैंने क्या बोला कि अंदर वाली क्वांटिटी पूरी पॉजिटिव है क्योंकि डोमेन पॉजिटिव होगी, और अंदर वाली क्वांटिटी कभी भी वन के बराबर नहीं हो पाएगी। तो वन के बराबर नहीं हो पाएगी तो एल एन वन ये कभी जीरो नहीं हो पाएगा। तो इसकी जो रेंज आएगी वो ये आ जाएगी माइनस इन्फिनिटी से वन, है ना, यूनियन नहीं सॉरी, ये कभी अंदर वाली क्वांटिटी वन नहीं हो पाएगी, ये जीरो नहीं हो पाएगा, यूनियन जीरो से लेकर इंफिनिटी, ठीक है। एक तरीका तो ये, बट जिस तरीके से मैंने बताया तुम समझ नहीं पाओगे। बोले सर ये क्या तरीका हुआ, ये तो हम कहीं पर थोड़ी लगा सकते हैं। तुम्हारा डाउट ये आएगा ना कि कल को आप पूछ लो L N of x square plus three की रेंज क्या होगी, तो अंदर वाली क्वांटिटी पॉजिटिव तो और लॉग के अंदर सारी क्वांटिटी पॉजिटिव जा रही है, तो सर ये तो सारी रियल वैल्यूज आ गई। नहीं जी, हाँ, आपको मेरी एक्सप्लेनेशन इसकी जो मैंने दी है वो ऐसी ही लगेगी, बट मैं कुछ और सोच के जवाब दे रहा हूं, ध्यान सुनना। वो क्या सोच है मैं आपको बता देता हूं कि x upon x minus one की जो चीज होती है ना, इसको आप x minus one plus one upon x minus one, this is one plus one upon x minus one लिख सकते हो, है ना, है ना। तो अब ये सारी वैल्यूज अटेन करता है, ये लीनियर अपॉन लीनियर जो है इसका जो ग्राफ आता है ना वो कुछ ऐसा आता है भाई। अब ये ग्राफ का मुझे आइडिया है इसलिए मैं आपको ये बोल रहा हूं कि जब आप x को इंफिनिटी लेके जाओगे तो ये प्लस वन जाएगा, है ना, और ऐसे, ठीक है, वन से थोड़े से बड़े पर बिल्कुल सही, ये ऐसे। तो ये सारी रियल वैल्यूज अटेन करता है, बस बीच में एक वैल्यू अटेन नहीं करेगा, दैट इज वन। तो मुझे इसके बारे में पता था कि ये सारी रियल वैल्यूज अटेन कर रहा है, मतलब लॉग के अंदर जो ये लिखा हुआ है ये सारी वैल्यूज अटेन करेगा पॉजिटिव में।
ठीक है, पॉजिटिव वाली हमें चाहिए सिर्फ यहां से लेकर यहां तक वाली। बट अब की बार यहां जो मैंने एग्जांपल लिखा था उसमें जो लॉग के अंदर मैंने लिखा था वो सारी रियल वैल्यूज अटेन नहीं करेगा, उन रियल में से भी किसी एक पे गड़बड़ करेगा। तो मेरे दिमाग में ये बैकग्राउंड नॉलेज, ये दिमाग में ग्राफ था, उस बेसिस पे मैं ये कमेंट कर पाया कि ये पॉजिटिव में सारी वैल्यूज अटेन करेगा सिर्फ वन को छोड़कर, क्योंकि वन पे ऐसी हॉरिजॉन्टल डॉटेड लाइन आती है, इसलिए मैंने इसकी रेंज बहुत जल्दी में ये बोल दी। अदरवाइज अगर आप बोलो कि सर हमें तो उस तरीके से बताओ जिस तरीके से हम सोच पाए, तो that is method. आपने एफ एक्स को वाई बोला, L N of x upon x minus one, y को एक्स को अकेला कर लो सर, ये लॉग यहां से हटेगा तो ये आ जाएगा e की power y, this is x upon x minus one. If I take LCM तो e की पावर y x minus ये वाली चीज और ये आ गया, तो e की पावर y बराबर e की power y x minus x। तो सर यहां से x common लोगे तो e की पावर y minus one बराबर e की पावर y आ जाएगा। तो x की वैल्यू आ गई e की पावर y upon e की पावर y minus one. अब ये जो आपने लिखा हुआ है ना, these are the values of x। x एक जीरो से, हम्म, मैं कुछ गड़बड़ कर रहा हूं ना, ये मैंने रेंज लिखी है डायरेक्टली, ध्यान रखना। हाँ, अगर मैं इसमें आपसे डोमेन पूछूं तो, तो आप ऑलरेडी निकाल चुके हो, that is minus infinity से जीरो यूनियन वन से लेकर इंफिनिटी। तो x इसके बराबर है और x ये वैल्यू ले सकता है, तो दिख रहा है ये वाला इंटरवल क्या हो गया, वन से बड़ा, तो e की पावर y upon e की पावर y minus one, one से बड़ा, और दूसरा e की पावर y upon e की पावर y minus one zero से छोटा, बीच में क्या लगा हुआ है, यूनियन। तो इसको सॉल्व करो, दोनों का यूनियन लो, जो आपका आंसर आएगा वो आंसर यही होगा, समझे। वरना एक तरीका ये भी, आप एडवांस की अगर तैयारी कर रहे हो तो भाई साहब x upon x minus one का मेथड टू की अगर मैं बात करूं तो x upon x minus one का जो ग्राफ होता है वो ग्राफ बनता है, क्योंकि हमें सारा पॉजिटिव वाला ग्राफ चाहिए तो वो ग्राफ बनता है, जीरो भी अलाउड नहीं है तो ऐसा, ठीक है। तो ये सारी पॉजिटिव वैल्यूज अटेन करेगा, बस एक वन अटेन नहीं करेगा। तो लॉग के अंदर वाली चीज सारी चीजें जा रही है, पॉजिटिव में सब कुछ आ रहा है बट वन नहीं आ रहा, तो वन के करस्पॉन्डिंग जो वैल्यू आती है वो हटा दो, बाकी सारी लॉग की रेंज लिख दो। तो इसकी जो रेंज है वो तो हमारा आंसर ही आ गया। हमने किसकी रेंज निकाली है, एफ एक्स की रेंज निकाली है। तो एफ एक्स की जो रेंज है, the range of f x is perfectly range पूछ रहा है, ये रहा जी फोर। अच्छा, इसके साथ भी ऑप्शन है, इसके साथ भी वो मैच करने वाले ऑप्शन होते हैं। पी का फोर आ रहा है, आर का वन आ रहा है, पी का फोर आर का वन, तो पी का फोर आर का वन कहां कहां पे है हमारे पास में, पी का फोर आर का वन, ये दो बचे है ना, तो ये और ये तो कैंसिल हो गए भाई। अब उसके बाद में क्यू का तो टू ही आ रहा है, क्यू सॉल्व भी मत करो, चलो भैया। अब तुम्हें एस बताना है कि एस क्या आएगा, जो मैंने तुम्हें खुद सॉल्व करने के लिए दिया है।
मतलब डोमेन डोमेन से ही खेल हो जाएगा, इसका आंसर और इसका आंसर, ठीक है। तो आपको आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में बताना है। वैसे मैं आपको आंसर बता देता हूँ, इसका आंसर जो है वो ए होगा, this is the correct answer, ठीक है। इसका आंसर जो है वो ए होगा, फोर टू वन वन, मेरे ख्याल से यही होता है। तो ऐसा आप निकाल सकते हो, बट फिर भी for the sake of completion the range of G contain, sir इसकी रेंज कैसे निकालें? तो देख भाई यहां तक तूने इसके अंदर ये वाली इसकी रेंज निकाल ली, हाँ इसकी रेंज क्या है, माइनस इंफिनिटी से जीरो अंदर वाले की, यूनियन जीरो से लेकर इंफिनिटी, है ना, अंदर वाला ये ये वैल्यू अटेन कर सकता है। अब एक बार बताओ, साइन इनवर्स ऑफ एक्स का ग्राफ बना सकते हो आप? हाँ सर, अंदर वाला सारी वैल्यूज जाएगा, समझ में? मैं जिस तरीके से कर रहा हूं, we are using the concept of range of composite functions, ध्यान सुनना मेरी बात। अंदर वाला हर एक वैल्यू अटेन कर सकता है, बस जीरो को छोड़कर। तो सर जीरो को छोड़कर कोई भी वैल्यू अटेन कर सकता है, तो हमें पाई बाय टू से तो बड़ी वैल्यू चाहिए नहीं। क्या अंदर वाला जीरो से लेकर पाई बाय टू जा सकता है? तो जा सकता है, जाएगा तो वैल्यू सर यहां तक आएगी, वन तक, बिल्कुल सही। जब इतनी वाली वैल्यू ये पूरा अंदर वाला फंक्शन जीरो से पाई बाय टू जाएगा तो ग्राफ इतना बनेगा, इतना बनेगा तो वैल्यू जीरो से वन आएगी। सिमिलरली आप इधर बोल सकते हो कि माइनस इंफिनिटी से जीरो आ सकता है, बट हमें माइनस इंफिनिटी से नहीं, हमें माइनस पाई बाय टू से जीरो चाहिए, तो वैल्यू आ जाएगी सर ये, तो ये इतना पार्ट भी आएगा और ये इतना पार्ट भी आएगा। तो माइनस वन से वन आप बोलोगे, the range of G contains, range बता देता हूं मैं आपको, माइनस वन से वन एक्सक्लूडिंग जीरो, ठीक है, माइनस वन से वन एक्सक्लूडिंग जीरो, जीरो को छोड़कर सारी वैल्यूज आएंगी, ठीक है। तो अब देख लो जी क्या क्या कंटेन करता है। सर जीरो से वन कंटेन कर रहा है इसके अंदर क्या? हाँ बिल्कुल जीरो से वन ओपन कंटेन कर रहा है, तो टू आप बोल सकते हो, है ना। ये कंटेन नहीं कर रहा, ये नहीं कर रहा, ये नहीं है इस, इस रेंज के अंदर, this is the range of G X, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बोला क्यू पे टू ही आ रहा है, फोर पे, ठीक है, है ना। कुछ होमवर्क वाले क्वेश्चंस भी आपके लिए लेके आया हूं, ठीक है। थोड़े बहुत PYQs हैं जो आप खुद ट्राई कर सकते हैं अपने घर पे, ठीक है। आसान आसान से, ज्यादा उसमें कोई हैवी है नहीं, ठीक है। जैसे ये वाला PYQ है, वो पूछ रहा है कि वन वन ऑन टू कब होता है। I believe single correct ही है, ठीक है, आंसर यहाँ लिखा हुआ है। इसका ग्राफ बनाना पड़ेगा, D Y by D X से आपको जाना पड़ेगा, डोमेन और रेंज। iit jee 2012 paper one का सवाल है। 2020 में भी uh, ये वाला सवाल वन वन ऑन टू वाले में पूछा गया है। मॉड एक्स को डिफाइन कर लेना और मॉड एक्स को डिफाइन करने के बाद में डिफरेंशिएशन कीजिएगा, आपको अपने आप कहानी समझ में आ जाएगी।
ठीक है, ये बहुत ही बेसिक सा सवाल है लॉग का। लॉग की प्रॉपर्टी इनफाइनाइट रिपीटिशन है। इनफाइनाइट रिपीटिशन जहां होता है हम उसको टी बोलकर, फर्स्ट रिपीटिशन से टी बोलकर आगे बढ़ते हैं। और ये वाला जो मैंने आपको बोला इसमें वही प्रॉपर्टी लग रही है जो आज हमने क्लास में पढ़ी थी कि f of x plus f of one minus x is one. ठीक है भाई, चलिए जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जल्द फिर मुलाकात होगी एक और धमाकेदार लेक्चर के साथ, ठीक है, एक और मजेदार बात के साथ। चलिए, thank you so much, bye bye, love you all.